तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये क्लास जो है क्लास ट्वेल्थ के हिंदी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का mahamarathon क्लास है। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के हिंदी के बुक का टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, मात्र एक वीडियो में ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का बुक कंप्लीट, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट और हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, वन टू थ्री करके इस तरह, और सारे चैप्टर का यानी कि पूरे बुक का हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। प्लस ये भी आप लोगों को पता चलेगा कि जो आप लोगों के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो कितने इंपॉर्टेंट है। वो मतलब कि आप यूँ कह सकते हैं कि सभी तरह के सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आप लोगों के प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन, और प्लस जो आप लोगों के एग्जाम में दो हज़ार चौबीस के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मात्र आज के इस एक वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो आप कह सकते हैं ना कि आज का ये क्लास जो है ये mahamarathon क्लास है, थोड़ा सा लंबा क्लास चलेगा लेकिन हाँ सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग को अंत तक बने रहना है और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। मात्र इस एक वीडियो को देखिए और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। अभी तक आप लोग पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं की, आप लोग का कुछ चैप्टर छूट गया है और आप चाहते हैं कि मेरा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाए, तो स्वागत है आपकी इस वीडियो में। आज के इस एक वीडियो को पूरा देखिए और सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाने वाला है। लेकिन अगर आप पहले से पढ़े हुए हैं, हर एक चैप्टर को पढ़े हैं और हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी किए हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी किए हैं, यानी कि आप लोग की तैयारी अच्छी है, उसके बावजूद भी आप लोग इस पूरे वीडियो को देखिए और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कीजिए, इससे आप लोगों का रिवीजन होगा। यानी कि आज के इस एक वीडियो से जो स्टूडेंट पढ़े हैं उनका तो ख़तरनाक यानी कि ज़बरदस्त रिवीजन हो जाने वाला है। आप देखिए कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर सही कर पा रहे हैं, इससे आप लोगों का रिवीजन हो जाएगा। और जो स्टूडेंट अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जैसा कि आज के इस वीडियो में करा ही दे रही हूँ तो उस पर कमांड कर ले, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं आप लोगों से कहूँगी कि जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है हिंदी का, उसके एक दिन पहले रात में भी ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि मात्र इस एक वीडियो में सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर रहे हैं, यानी कि इसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के हिंदी के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर कहीं से नहीं पूछे जाएंगे, क्योंकि सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस एक वीडियो में कंप्लीट कर रहे हैं। तो सोचिए इससे बाहर कोई और क्वेश्चन हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फटाफट वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए स्टार्टिंग में। इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसको भी देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वो भी mahamarathon का वीडियो ही होगा, यानी कि उस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के हिंदी के सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे मात्र एक वीडियो में, यानी कि सब्जेक्टिव का mahamarathon होगा, ठीक है ना। तो हर एक वीडियो में आप लोगों को mahamarathon के जरिए ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव कंप्लीट कराया जा रहा है और इस सीरीज़ को आप लोगों को मिस नहीं करना है, प्रत्येक वीडियो को देखना है और हर एक सब्जेक्ट पर कमांड कर लेना है। So now without any delay let's go to start.
तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए सबसे पहला चैप्टर है जिसका नाम है बातचीत, यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट होगा और इसी तरह हर एक चैप्टर का वन टू थ्री करके हर एक चैप्टर का हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे और पूरा बुक कंप्लीट होगा मात्र आज के इस एक वीडियो में। बस आप लोग को अंत तक जुड़े रहना है और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करना है। मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद से क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का सही हो जा रहा है तो खैर अच्छी बात है, लेकिन जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का गलत हो जा रहा है देन उसी वक्त आप लोग उसका सही आंसर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल आ चुका है आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर, बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ था, कब हुआ था? ऑप्शन ए में है तेईस जून तेईस जून अठारह सौ चौरासी, बी में है तेईस जून अठारह सौ चौवालीस, सी में है बीस जुलाई उन्नीस सौ दो और डी में है अठारह सितंबर अठारह सौ चौंतीस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, तेईस जून अठारह सौ चौरासी को बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ था, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बालकृष्ण भट्ट किस युग के निबंधकार थे? तो वो भारतेंदु युग के निबंधकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य की बातचीत का उत्तम तरीका क्या है? तो मनुष्य की बातचीत का जो उत्तम तरीका है वो है अवाक होकर अपने से बातचीत करना। संवाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो संवाद में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ होता है, सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है, याद रखना है आप लोगों को। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब होगा आत्मीयता। Option number C will be the correct answer. Balkrishna Bhatt ने कौन सा मासिक पत्र निकाला था? तो उस मासिक पत्र का नाम था हिंदी प्रदीप। हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्र ये निकाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं आप लोगों को फास्ट करा रही हूँ तो आप लोग भी फास्ट आंसर दीजिएगा ताकि हम लोग कम समय में ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि कम समय में पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर पाए। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि संयोगिता स्वयंवर किसकी रचना है? और विजुअली बात है, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए श्रीनिवास दास की। कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट की लिखी हुई नहीं है? नहीं है पूछा गया है। सही जवाब इसका क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी प्रभावती जो है ना, ये बालकृष्ण भट्ट द्वारा नहीं लिखा गया है। कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट की लिखी हुई है? अब बताना है कौन सी कृति बालकृष्ण भट्ट की लिखी हुई है। तो इसका सही जवाब होगा रेल का विकट खेल। रेल का विकट खेल जो है ना, ये बालकृष्ण भट्ट द्वारा लिखा गया है। बालकृष्ण भट्ट किस युग के साहित्यकार थे? तो ये भारतेंदु युग के साहित्यकार थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बातचीत किस विधा की रचना है? आप लोग जानते हैं बातचीत क्या है, ये एक निबंध है। रॉबिन्सन क्रूसो ने सोलह वर्ष के उपरांत किसके मुख से एक बात सुनी थी? तो वो फ्राइडे के मुख से एक बात सुनी थी। ये पूरा चैप्टर मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई भी हूँ, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो नो डाउट आप लोग बिल्कुल सही सही आंसर दे पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार हैं कौन है? इस चैप्टर के निबंधकार आप लोग जानते हैं बालकृष्ण भट्ट हैं। बातचीत के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट क्या बतलाना चाहते हैं? तो बातचीत की शैली बतलाना चाहते हैं कि बातचीत किस तरह से किया जाता है। संयोगिता स्वयंवर किसकी रचना है? जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी श्रीनिवास दास की। कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट की नहीं है? तो इसका जो सही जवाब है वो है, बताइए, पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा परीक्षा गुरु। ये बालकृष्ण भट्ट द्वारा नहीं लिखा गया है। कौन सी रचना बालकृष्ण भट्ट की है? तो इनकी जो रचना है ना, रेल का विकट खेल है। सोलह का option number A is the correct answer. सत्रह नंबर सवाल है कि भट्ट जी को किसने अंग्रेजी साहित्य के एडिशन और स्टील की श्रेणी में रखा है? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर सी रामचंद्र शुक्ल ने। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर तो चैप्टर नंबर वन का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। अब बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टू की तरफ। फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो च-, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। देखिए दूसरा चैप्टर जिसका नाम है उसने कहा था, इस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। पहला सवाल है कि गुलेरी जी का जन्म हुआ था, कब हुआ था इनका जन्म? सॉरी कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए में हरियाणा में, बी में है जयपुर, जय, जयपुर राजस्थान में, सी में है कांगड़ा हिमाचल प्रदेश में और डी में है गुजरात में। सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का option number B, Jaipur Rajasthan में गुलेरी जी का जन्म हुआ था। सुखमय जीवन किसकी रचना है? और विजुअली बात है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की ये रचना है। ठीक है, उसने कहा था कहानी कब प्रकाशित हुई? तो ये जो कहानी है ये प्रकाशित हुई थी उन्नीस सौ पंद्रह में, ऑप्शन नंबर सी। लहना सिंह के गांव का नाम क्या था? मांझे था। लहना सिंह किस पद पर था? तो वो जमादार के पद पर था। ये बहुत ही आसान सवाल है, ये हर एक चैप्टर को मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ, खैर आप लोग जानते भी होंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि लहना सिंह की मृत्यु किस गोद में, किसकी गोद में हुई थी? तो लहना सिंह की जो मृत्यु हुई थी ना वो वजीरा सिंह की गोद में हुई थी। पलटन का विदूषक कौन था? तो वजीरा सिंह ही था। सेवन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सूबेदार हजारा सिंह के लड़के का नाम क्या था? बोधा सिंह था। Option number A will be the correct answer. Next question on the screen है कि भारतीय सिपाहियों का किसके साथ संघर्ष हुआ था? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी जर्मनी के साथ। जर्मन लपटन के वो किसने मार दिया? तो लहना सिंह ने मार दिया। सिख राइफल्स के जमादार लहना सिंह का नंबर क्या था? तो लहना सिंह का जो नंबर था वो था सतहत्तर, सतहत्तर नंबर। सरकार ने सूबेदार को जमीन कहाँ दी है? तो लायलपुर में दिया था। बारह का option number D is the correct answer. Next question देखिए, कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की, गुलेरी की लिखी हुई नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा उसने कहा था, तो खैर च-, चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा ही लिखा गया है। तेरह का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, कफन जो है ना ये गुलेरी जी द्वारा नहीं लिखा गया है। गुलेरी जी जो हैं किस गांव के मूल निवासी थे? तो गुलेरी जी जो हैं वो ख़ास तौर उनके नाम से ही रिलेटेड है, गुलेर के मूल निवासी थे। कछुआ धर्म किसका संबंध है? कछुआ धर्म किसका संबंध है? तो इसका सही जवाब होगा पंद्रह का option number D Chandradhar Sharma Guleri. Next question, कौन सा निबंध गुलेरी द्वारा रचित नहीं है? तो इनके द्वारा जो रचित नहीं है निबंध, उस निबंध का नाम है ऑप्शन नंबर बी, मजदूरी और प्रेम। कुड़माई का क्या अर्थ होता है? कुड़माई का अर्थ होता है मंगनी। तभी तो लहना सिंह बार बार लड़की से पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, तेरी कुड़माई हो गई क्या, यानी कि तेरी मंगनी हो गई क्या। और एक दिन गुस्से में लड़की भी आकर बोल देती है कि हाँ मेरी कुड़माई हो गई। ठीक है, बोधा कौन था? बोधा सिंह, आप लोग बताइए सही जवाब क्या होगा। अट्ठारह का ऑप्शन नंबर डी, सूबेदार हजारा सिंह का बेटा था। लहना सिंह क्या था? वो एक जमादार था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी कौन सी है? तो उसने कहा था। ठीक है, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि कछुआ धर्म किसकी कृति है? कछुआ धर्म चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कृति है। पुरानी हिंदी रचना है, किन की रचना है? आप जानते हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की रचना है। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है कि उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण है? तो खास तौर से अमृतसर की। Option number A will be the correct answer. यहाँ पर चैप्टर नंबर टू भी कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर थ्री की तरफ। देखिए चैप्टर नंबर थ्री का नाम है संपूर्ण क्रांति और इसका सबसे पहला सवाल है कि किसे लोकनायक के नाम से जाना जाता है, और आप लोग जानते हैं वो है जयप्रकाश नारायण को। ऑप्शन नंबर बी धीरे से टिक कर दीजिए। जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। तीसरा सवाल है कि जयप्रकाश नारायण की पत्नी का नाम क्या था? तो उनकी पत्नी का नाम था प्रभावती देवी। जयप्रकाश नारायण जी को किसका भाषण सुनकर अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली थी? तो याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्वामी सत्यदेव, सत्यदेव की भाषण सुनकर जयप्रकाश नारायण को जो है ना अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली थी। तो चार का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि फ्री प्रेस के, प्रेस के मालिक कौन थे? फ्री प्रेस के मालिक थे Sadanand ji. Option number C. Brain of Bombay कहा जाता है, किसको कहा जाता है? तो जय शंकर दीक्षित को कहा जाता है। जयप्रकाश नारायण ने आईएससी की परीक्षा कहाँ से पास की थी? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। बिहार विद्यापीठ से इन्होंने आईएससी की परीक्षा पास की थी। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? आठ का option number D will be the correct answer, उन्नीस सौ चौबीस। जयप्रकाश जी मार्क्सवादी कब बने? तो नाइन का ऑप्शन नंबर इसका भी डी हो जाएगा उन्नीस सौ चौबीस में। ठीक है, दसवां सवाल है कि फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक है, तो कौन है दस का? इसका भी ऑप्शन नंबर डी मैला आंचल। उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? उन्नीस सौ चौहत्तर की बात की जा रही है, उस वक्त बिहार के मुख्यमंत्री थे अब्दुल गफूर। जयप्रकाश नारायण का बचपन का नाम क्या था? ये तो बहुत ही आसान सवाल है, सही जवाब क्या होगा बताइए बारह का? जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी बाउल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जयप्रकाश नारायण ने किस साल छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में किए थे। जयप्रकाश नारायण के पिताजी का नाम क्या था? तो जयप्रकाश नारायण के पिताजी का नाम था हरसू दयाल। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ चौबीस।
दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध हैं? आप लोग जानते हैं दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध हैं। जी हाँ, साहित्यिक रचना के लिए। जयप्रकाश नारायण को भारत की जनता किस नाम से याद करती है? तो लोकनायक के नाम से याद करती है। जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था? तो वो दिए थे पटना में 5 जून उन्नीस सौ चौहत्तर को। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। 19 नंबर सवाल है कि रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडिया पॉलिटी किसकी रचना है? जयप्रकाश नारायण की रचना है। प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो इस पार्टी का गठन हुआ था उन्नीस सौ बावन में। जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि कब दी गई? तो उन्नीस सौ अंठानवे में दी गई थी। Option number B will be the correct answer. Next question on the screen है कि उर्वशी किसकी रचना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसका सही जवाब option number A Ramdhari Singh Dinkar. माटी की मूर्ति रचना किसकी है? तो इसका सही जवाब होगा रामवृक्ष बेनीपुरी। किसने कहा था अभी न जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है? तो ये कहे थे, बताइए, जी हाँ, जवाहरलाल नेहरू कहे थे। जिसका किस अस्पताल में दिनकर जी का निधन हुआ था? तो दिनकर जी का निधन हो गया था, जी हाँ, विलिंगडन नर्सिंग होम में। Option number D will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल 26 नंबर सवाल है कि जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया? अमेरिका का दलाल इनको कहा गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जयप्रकाश नारायण के स्वास्थ्य पर निगरानी रखने वाले डॉक्टर का नाम क्या था? तो उनका नाम था डॉक्टर रहमान। अब यहाँ पर तो हो गया चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर फोर की ओर। फोर नंबर चैप्टर का नाम है अर्धनारीश्वर, और सबसे पहला सवाल है कि संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? आगे चलकर देखिए, अभी आप लोगों को ये आप यूँ कह सकते हैं गेस और गाइड का भी मैं क्वेश्चन तैयार की हूँ, यानी कि उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैं आप लोगों को करा रही हूँ, और फिर आगे चलकर आप लोगों को हमारे द्वारा तैयार तैयार किया गया objective क्वेश्चन भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी गेस और गाइड का ही मैं कराऊंगी, जी नहीं, हमारे द्वारा तैयार किया गया जो objective क्वेश्चन है वो भी आगे चलकर आप लोगों को मिलेगा। सबसे पहले इसको कंप्लीट कर लीजिए। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसका सही जवाब हो जाएगा option number D Ramdhari Singh Dinkar. कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? सही जवाब क्या होगा? शुद्ध कविता की खोज। Option number A is the correct answer. अगला सवाल है कि कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई नहीं है? तो जो कृति नहीं लिखी हुई है वो है साकेत। दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो वो लिखे थे उर्वशी, इसी पर इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। दिनकर जी का जन्म कब हुआ था? तो पाँच का option number A will be the correct answer, तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ को। दिनकर किस युग के कवि हैं? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छायावादोत्तर युग के कवि हैं। सात नंबर क्वेश्चन की रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? तो उनका <laughs> रचना देखिए कितना आसान सवाल है, अर्धनारीश्वर होगा। अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? वो रामधारी सिंह दिनकर होंगे। कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी गई है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, हारे को हरिनाम। कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? दस का option number D will be the correct answer, Priya Pravas. Dinkar किस युग के कवि हैं? तो दिनकर जो है ना वो छायावादोत्तर युग के कवि हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला सवाल है कि दिनकर किस युग के, ये तो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर किसका कल, कल्पित रूप है, यानी कि किसका मिला हुआ रूप है अर्धनारीश्वर? तो वो है शंकर और पार्वती का। दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो ये तो खैर आप लोग जानते हैं, उर्वशी पर मिला था इनको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्यकृति है, कौन सी काव्यकृति है? तो option number B will be the correct answer, Kurukshetra. Ardhanarishvara कल्पित रूप है शिव और पार्वती का ही ना। गंधारी थी, गंधारी जो थी ना, याद रखना है, वो दुर्योधन की माँ थी। प्रेमचंद थे, प्रेमचंद आप जानते ही हैं, प्रेमचंद्र जो कि एक बहुत बड़े कथाकार हैं। Option number B will be the correct answer. अब देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा ये हमारे द्वारा तैयार किया गया क्वेश्चन है, चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम है रोज। ठीक है, इसका क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ये हमारे द्वारा तैयार किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहला सवाल है कि महेश्वर की पत्नी का नाम क्या था? तो महेश्वर की पत्नी का नाम था Prabhavati. Option number C will be the correct answer. बताइए महेश्वर की पत्नी का नाम आप लोग को बताना है, क्या प्रभावती होगा? मुझे तो प्रभावती नहीं लग रहा है, बताइए। क्वेश्चन नंबर वन है और इसका सही जवाब जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा प्रभावती, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मालती। महेश्वर की पत्नी का नाम है मालती, क्योंकि रोज नाम के चैप्टर की मेन कैरेक्टर ही है मालती और इसी के ऊपर ये कहानी बनाई गई है। ठीक है ना, तो Malati will be the correct answer, Prabhavati नहीं होगा। बहुत सारे स्टूडेंट प्रभावती लगा देते हैं, ऐसा नहीं है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी ने इंटर कहाँ से किया था? तो अज्ञेय जी जो थे ना वो इंटर किए थे, जी हाँ, मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से, Madras Christian college. Next question, तीसरा सवाल है कि भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा अज्ञेय जी को कौन सा पुरस्कार मिला था? तो भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा अज्ञेय जी को पुरस्कार मिला था भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय द्वारा लिखी गई कवि कहानी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर बी है रोज। महेश्वर कौन सा फल लेकर आया था? तो महेश्वर जो है ना वो आम का लेकर आया था ना फल, तो पाँच का option number A will is the correct answer. Agyeya मूलतः क्या थे? तो अज्ञेय एक कहानीकार थे, ऑप्शन नंबर सी। अज्ञेय जी की पहली कहानी कब प्रकाशित हुई? सात का option number B will be the correct answer, उन्नीस सौ चौबीस। अज्ञेय जी की कौन सी कहानी गैंग्रीन शीर्षक नाम से प्रसिद्ध है? तो आठ का ऑप्शन नंबर डी रोज।
ठीक है ना, ये गैंग्रीन नामक शीर्षक कहानी से प्रसिद्ध है। लेखक कितने वर्षों बाद मालती से मिलने आया था? तो वो लगभग चार वर्ष के बाद मालती से मिलने के लिए आए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, अज्ञेय जी ने कितनी वर्ष की उम्र में कविता लिखना शुरू किया? तो दस का ऑप्शन नंबर ए, दस वर्ष की उम्र में। मालती के पति किस बीमारी का ऑपरेशन करके आए थे? तो ग्यारह का option number C is the correct answer, gangrene नामक बीमारी का ऑपरेशन करके आए थे। मालती के पति का नाम क्या था? तो मालती के पति का नाम था महेश्वर। ठीक है, अज्ञेय जी ने घर में किस हस्तलिखित पत्रिका का संपादन किया? तो वो था आनंद बंधु। ठीक है, अज्ञेय जी की पहली कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? तो वो पत्रिका सेवा में प्रकाशित हुई थी, सेवा नाम की पत्रिका थी। रोज कहानी का कौन सा पात्र डॉक्टरी पेशा से जुड़ा हुआ है? तो वो है महेश्वर। पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी, यही डॉक्टर है जो कि इलाज करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर सिक्स जिस, जिसका नाम है एक लेख और एक पत्र। सबसे पहला सवाल है कि एक लेख और एक पत्र के रचनाकार कौन है, यानी कि लिखने वाले कौन है? तो वो है, कौन है बताइए? जी हाँ, भगत सिंह है। Option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। दूसरा सवाल है कि उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में भगत सिंह किस पार्टी की ओर आकर्षित हुए? तो वो आकर्षित हुए थे गदर पार्टी। दो का ऑप्शन नंबर डी। भगत सिंह ने अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवान भारत सभा का गठन कब किया? तो थ्री का ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में। भगत सिंह के पिता सरदार किशन सिंह तथा चचा अजीत सिंह किसके सहयोगी थे? तो वो सहयोगी थे लाला लाजपत राय के। Option number B will be the correct answer. पांचवा सवाल है कि भगत सिंह ने चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर किस संघ का गठन किया? तो इसका सही जवाब होगा option number C, Hindustan Samajwadi Prajatantrik party. मैं फास्ट करा रही हूँ, आप लोग भी फास्ट आंसर दीजिए ताकि कम समय में हम लोग सभी क्वेश्चन को कंप्लीट कर पाएँ। भगत सिंह ने अपने मित्रों के साथ केंद्रीय असेंबली में बम कब फेंका था? तो वो फेंके थे आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को। ठीक है, भगत सिंह किस उम्र में क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल हुए थे? सात का option number B will be the correct answer, बारह वर्ष की उम्र में क्रांतिकारी गतिविधि में शामिल हो गए थे। कौन सा निबंध भगत सिंह का लिखा हुआ है? तो सही जवाब आठ का ऑप्शन नंबर, आठ का ऑप्शन नंबर सी होगा, परिवेश, विद्यार्थी और राजनीति, भगत सिंह का लिखा हुआ है। जी हाँ, option number D will be the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह के हृदय में किस भावना का कोई स्थान नहीं है? तो वो है, आप यूँ कह सकते हैं, लोभ तो होगा नहीं, क्रोध भी नहीं होगा, अहंकार भी, प्रेम, प्रेम का कोई स्थान नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भगत सिंह ने अपने लिए सजा के संबंध में क्या विश्वास था? तो उनको अपने सजा के संबंध में विश्वास था कि उन्हें क्या हो जाएगा, मृत्यु दंड मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह किसे घृणित तथा कार्यरत कायरतापूर्ण मानते थे? तो वो आत्महत्या को घृणित तथा कायरतापूर्ण मानते थे। आत्महत्या करना गलत है।
सन उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में भगत सिंह ने किस दल का गठन किया? तो बारह का ऑप्शन नंबर बी नौजवान भारत सभा दल का गठन किए थे भगत सिंह। प्रिंस प्रिंस क्रोपोटकिन कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अर्थशास्त्र के विद्वान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह को कांग्रेस तथा महात्मा गांधी से मोहभंग कब हुआ? तो वो हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि भगत सिंह गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा निकाली जाने वाली किस पत्रिका से जुड़े थे? तो वो जुड़े थे प्रताप नामक पत्रिका से। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब ये पीडीएफ जो है ना, आप यूँ कह सकते हैं गेस और गाइड से जो क्वेश्चन मैं इंपॉर्टेंट मुझे लगा तो मैं आप लोगों को गेस और गाइड का भी करा दे रही हूँ। तो चैप्टर नंबर फाइव का ही, जो कि आप ऑलरेडी चैप्टर नंबर फाइव का यहाँ पर हमारे द्वारा तैयार किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, ये कंप्लीट कर चुके हैं यहाँ पर फाइव और सिक्स का। लेकिन अब यहाँ पर गेस और गाइड का भी मैं आप लोगों को करा दे रही हूँ ताकि एक भी क्वेश्चन छूटे ना। जो भी आप लोग के एग्जाम में पूछेगा इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछेगा, इससे बाहर नहीं पूछने वाला है, क्योंकि सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी क्वेश्चन आप लोग के बुक से बन सकता है सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। इसी वजह से टेंशन फ्री होकर पूरा वीडियो को देखें और सारे सब्जेक्टिव सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर ले ताकि एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग के फाइनल एग्जाम में छूटे नहीं। हर एक सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर सही सही लगा कर आए। क्वेश्चन नंबर वन है कि अज्ञेय जी का जन्म कब हुआ था? तो अज्ञेय जी का जन्म हो गया था सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को। अज्ञेय के पिता का नाम क्या था? दो का option number B will be the correct answer, doctor Hiranand Shastri. कौन सी पुस्तक अज्ञेय की है? थ्री का ऑप्शन नंबर सी हरी घास पर क्षण भर। गैंग्रीन इनमें से किससे संबंधित है? तो गैंग्रीन जो है ना आप जानते हैं बीमारी से संबंधित है, यानी कि एक ये बीमारी ही है। मालती माहेश्वर की संतान का नाम क्या था? तो मालती माहेश्वर की संतान यानी कि उनके बेटे का नाम था टीटी। नदी के द्वीप किसकी रचना है? तो नदी के द्वीप अज्ञेय जी की रचना है। अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ? तो वो किता कितनी नावों में कितनी बार इस पर हुआ था। सात का option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन है? आठ का ऑप्शन नंबर बी अज्ञेय जी हैं। कौन सी कृति अज्ञेय की नहीं है? नाइन का option number A is the correct answer Pallav नामक कौन सी कृति अज्ञेय की है यहाँ पर पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर बी नदी के द्वीप। रोज इनमें से क्या है? रोज आप जानते हैं ये एक कहानी है। उत्तर प्रियदर्शी नाटक के नाटककार कौन है? तो इसके नाटककार हैं अज्ञेय जी, यानी कि लिखने वाले हैं। शेखर एक जीवनी किस विधा की कृति है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उपन्यास। अज्ञेय की माँ का नाम क्या था? अज्ञेय की माँ का नाम था वयंती देवी। फोर्टीन का option number B will be the correct answer. रोज कहानी की नायिका कौन है? यानी कि हीरोइन आप लोगों को बताना है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी मालती है।
कौन सी रचना अज्ञेय की नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी तिरिछ। रोज कहानी की नायिका है वो आप जानते ही हैं, मालती ही आप, ये तो अभी क्वेश्चन में था। रोज कहानी में अतिथि बनकर कौन आता है? तो रोज कहानी में अतिथि बनकर जो आते हैं वो मालती के दूर के रिश्ते के भाई आते हैं। रोज कहानी घंटे के किस खड़कन के साथ समाप्त होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्यारह ग्यारह बजे की खड़कन के साथ समाप्त हो जाती है। मालती के पति का पति क्या था? मालती का जो पति था वो क्या था? तो वो एक डॉक्टर था जो कि गैंग्रीन का वो इलाज कर किया था, उस कहानी में बताया गया है। तार सप्तक के संपादक कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए विधा निवास मिश्र। अज्ञेय किस वाद से संबंधित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी स्वच्छंदतावाद। इनमें अज्ञेय का नाटक कौन है? तो अज्ञेय जी का नाटक है Bakri. Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, अब स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर सिक्स। भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सत्तर को। भगत सिंह के चचा का नाम क्या था? दो का ऑप्शन नंबर बी अजीत सिंह। विद्यार्थी और राजनीति शीर्षक निबंध किसका लिखा हुआ है? थ्री का ऑप्शन नंबर सी भगत सिंह का लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। प्रथम विश्व युद्ध में प्रथम विश्व विश्व युद्ध में इंग्लैंड किसके विरुद्ध लड़ा था? तो फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जर्मनी। चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाँच का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ बाईस। प्रताप के संस्थापक कौन थे? सिक्स का option number A Ganesh Shankar Vidyarthi. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि कौन सा निबंध भगत सिंह का लिखा हुआ नहीं है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी नवरात्र। भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? तो अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात को। मैं नास्तिक क्यों हूँ यह किसका लेख है? नाइन का ऑप्शन नंबर ए भगत सिंह का लेख है। बंदी जीवनी किसकी कृति है? सचिंद्र नाथ सान्याल की। भगत सिंह की शहादत या फांसी कब हुई थी? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। भगत सिंह ने किसको पत्र लिखा था? जो कि पाठ में संकलित है, उस पत्र को भगत सिंह ने किसको लिखा था? तो आप लोग जानते हैं वो सुखदेव के नाम लिखे थे। कुलबीर और कुलतार सिंह भगत सिंह के कौन थे? तो ये दोनों जन थे भाई। ठीक है। गणेश शंकर विद्यार्थी किस पत्र का संपादन करते थे? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी प्रताप नामक। मतवाला पत्रिका कहाँ से निकलती थी? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी कलकत्ता। ठीक है। भगत सिंह प्रभावित थे, किससे प्रभावित थे? तो कार्ल मार्क्स से प्रभावित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल फटाफट देखते हैं चैप्टर नंबर सेवन का कि पुंडलिक जी कौन थे? पुंडलिक जी आप जानते हैं, रुक जाइए इसको जरा जूम कर दूं मैं। वन का ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, शिक्षक थे। आगे बढ़ते हैं फटाफट। बारहवीं सदी के लगभग तीन सौ वर्ष तक किस वंश का शासन था? तो कर्नाट वंश का शासन था। Option number D will be the correct answer. ओ सदानीरा शीर्षक पाठ किस विधा के अंतर्गत आता है? तो ओ सदानीरा जो है ना, ये एक निबंध है।
निम्नलिखित में कौन सी रचना जगदीश चंद्र माथुर की है? तो ओ सदानीरा। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जगदीश चंद्र माथुर द्वारा रचित है? तो वो है Konark, option number C. Next question, Jagdish Chandra Mathur Mathur मूलतः क्या थे? तो वो एक नाटककार थे। फटाफट आप लोग आंसर बताते जाइए और मिलाते जाइए। धांगड़ों को नील की खेती के सिलसिले में कब लाया गया? तो सात का ऑप्शन नंबर ए, अठारहवीं सदी शताब्दी के अंत में। ओ सदानीरा निबंध बिहार के किस क्षेत्र की संस्कृति पर लिखी गई है? तो आठ का ऑप्शन नंबर डी, चंपारण। चंपारण क्षेत्र में बाढ़ आने का मुख्य कारण जंगलों का कटना। दसवां सवाल है कि अंग्रेज ठेकेदारों ने किस चीज़ की खेती का विस्तार किया? तो नील की खेती का विस्तार किया था। निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि माथुर जी को मिली? तो विधा वारिधि की उपाधि मिली थी। राजा हरि सिंह देव को गयासुद्दीन तुगलक का सामना कब करना पड़ा था? तो तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में करना पड़ा था। पुंडलिक जी ने निर्भीकता किससे सीखी? पुंडलिक जी जो थे वो निर्भीकता सीखे थे, जी हाँ, गांधी जी से, ऑप्शन नंबर बी। माथुर भितिहरवा पहुंचने पर कौन मिले? माथुर जी को भितिहरवा पहुंचने पर कौन मिले? फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी, पुंडलिक जी मिले थे। माथुर जी किस राज्य के शिक्षा सचिव नियुक्त हुए थे? तो मध्य प्रदेश के। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है सिपाही की माँ, बहुत ही ज़बरदस्त ये चैप्टर है, आप लोग आई होप पढ़े होंगे। चलिए फटाफट क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है कि मानक की माँ का नाम क्या है? बहुत ही आसान सवाल, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बिशनी। सिपाही की माँ एकांकी में किसकी कथा प्रस्तुत की गई है? माँ बेटी की कथा प्रस्तुत की गई है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सिपाही की माँ एकांकी के लेखक कौन है? तो वो है Mohan Rakesh. Option number B will be the correct answer. Question number four है कि मानक किस युद्ध में सिपाही के रूप में लड़ने वर्मा गया था? तो वो द्वितीय विश्व विश्व युद्ध में गया था, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में गया था, द्वितीय विश्व युद्ध। ठीक है, निम्नलिखित में कौन सी कृति मोहन राकेश की नहीं है? तो पाँच का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दरियाई घोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिस्नी किस एकांकी की पात्रा है? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर डी सिपाही की माँ, आप जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मोहन राकेश किस पत्रिका के संपादक रहे? तो सारिका नाम की पत्रिका के। मुन्नी की उम्र कितनी हो गई है? आप जानते हैं चौदह वर्ष, तभी उसकी शादी कराने की बात हो रही थी। हालांकि अभी के ज़माने में तो ये बहुत कम उम्र है शादी के लिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि डाक गाड़ी के पीछे चिट्ठी के लिए कौन जाती है? क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मुन्नी जाती है। मानक बिस्नी से दूध की जगह क्या मांगता है? तो दूध की जगह वो पानी मांगता है, ऑप्शन नंबर ए। मानी मानी सॉरी मुन्नी यहाँ पर रहेगा। मुन्नी गाड़क मुन्नी जो है ना डाक गाड़ी के पीछे क्यों जाती है?
राशन के लिए नहीं, पेंशन के लिए नहीं, किसी अन्य कार्य के लिए नहीं। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी चिट्ठी के लिए। आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर सवाल है कि ईसाई लड़कियां बिशनी के घर आकर क्या मांगती हैं? तो वो मांगती हैं चावल और दाल। तेरह दिनों तक, तेरह दिनों तक हम लोग भूखे प्यासे जंगली रास्तों में चलते रहे हैं, यह किसने कहा? तो वो जो लड़की आई रहती है मांगने के लिए, ईसाई लड़की, वो कह रही थी, और यानी कि ऑप्शन नंबर सी। किसकी माँ पागल हो गई? तो पागल हो गई थी सिपाही की माँ। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मोहन राकेश की है? तो वो है न आने वाला कल। Option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर गेस और गाइड का क्वेश्चन है चैप्टर नंबर सेवन का। सबसे पहला सवाल क्या है कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कब हुआ था? वन का ऑप्शन नंबर ए सोलह जुलाई उन्नीस सौ सत्रह को। वैशाली महोत्सव का बीजारोपण किया जगदीश चंद्र माथुर ने। कौन सी कृति माथुर जी की नहीं है? तो रेशमी टाई। कौन सी कृति माथुर जी की है? तो भोर का तारा, ये माथुर जी की है। बराज कहाँ बन रहा था? आप जानते हैं बराज जो है ना वो भैंसा लोटन में बन रहा था। अम्रपाली यानी कि अम्रपाली में तथागत को क्या सौंपा था? अम्रपा अम्रपाली ने तथागत को क्या सौंपा था? तो सही जवाब आम्रवन सौंपा था। मेरठ के महंत ने गांधी जी को कहाँ शरण दी थी? तो एक महुए के पेड़ के नीचे। वो सदानीरा लेखक के लेखक कौन है? तो लेखक हैं जगदीश चंद्र माथुर। कोणार्क के नाटककार कौन है? जगदीश चंद्र माथुर। दस तस्वीरें के रचनाकार कौन है? जगदीश चंद्र माथुर। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बिहार के सुप्रसिद्ध सांस्कृतिक उत्सव वैशाली महोत्सव का बीजारोपण किसने किया? सही जवाब है जगदीश चंद्र माथुर ने। वो मेरे सपने क्या है? वो मेरे सपने ये एक नाटक है। गौतम बुद्ध का आविर्भाव कब हुआ था? तो ढाई हजार वर्ष पहले। Option number B will be the correct answer. Raja Hari Singh Dev को किसका मुकाबला करना पड़ा था? आप जानते हैं वो गयासुद्दीन तुगलक का सामना करना पड़ा था। बोलते क्षण किस साहित्यिक विधा की कृति है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए निबंध। आगे बढ़ते हैं फटाफट। वो सदानीरा किसको निमित्त बनाकर लिखा गया है? सही जवाब दिख ही रहा है गंडक नदी को। थारण शब्द किस शब्द से विकसित है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी थार शब्द से ये विकसित हुआ है थारण। कर्नाट वंश के राजा हरि सिंह देव को किसका मुकाबला करना पड़ा था? तो मुकाबला करना पड़ा था गयासुद्दीन तुगलक का। चंपारण में धांगड़ कहाँ से आए थे? तो धांगड़ आए थे छोटा नागपुर से। गांधी जी चंपारण में कब आए? तो गांधी जी चंपारण में आए थे अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह में। तिनकठिया प्रथा का संबंध है किस चीज से? जी हाँ, नील से, नील की खेती से। पंडई कहाँ तक जाती है? पंडई नदी जो है ना वो भिखनाठोरी तक जाती है। तेईस का option number A will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। बीच बीच में ये रिमाइंडर के तौर पर लगा दिया गया है, अगर आप लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट इस बात पर लाइक शेयर तो बनता है। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस तरह के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का क्लास करने के लिए। क्वेश्चन नंबर एट है कि सिपाही की माँ Question number sorry chapter number eight क्या है? सिपाही की माँ। और इसका सबसे पहला सवाल है कि मोहन राकेश का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म ऑप्शन नंबर ए आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को। इनमें कौन सी कृति मोहन राकेश की है? तो दो का ऑप्शन नंबर बी जानवर और जानवर। सिपाही की माँ एकांकी के अनुसार लड़ाई कहाँ हो रही थी? तो थ्री का ऑप्शन नंबर बी बर्मा में। निम्नलिखित में बिशनी की पड़ोसन कौन है? फोर का option number C Kunti. Next question की तरफ बढ़ते हैं। मुन्नी किस दिन मानक की चिट्ठी के आने की भविष्यवाणी करती है? फाइव का ऑप्शन नंबर डी मंगलवार को। कौन कहता है मैं इसकी लाश ले जाकर चील और कौवों को आगे डाल दूंगा? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर बी सिपाही कहता है। किसके कड़ों की मो किसके कड़ों के मोती तारों की तरह चमकते हैं? सेवन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तारों के। किस पाठ में यह उदाहरण आया है? फौजी वहां लड़ने के लिए हैं, वे भाग नहीं सकते हैं, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है। तो वो है सिपाही की माँ। मोहन राकेश की एकांकी का शीर्षक है, बताना है। सही जवाब होगा नाइन का ऑप्शन नंबर बी सिपाही की माँ। मोहन राकेश का जन्म हुआ था दस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस को। ठीक है, कौन सी कृति मोहन राकेश का नहीं है? तो option number option number C is the correct answer, Divya नामक कृति। एक मिनट जरा इस क्वेश्चन नंबर वन देख लिया जाए। आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस, ठीक है ठीक है। कौन सी कृति मोहन राकेश की नहीं है? ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी हो गया ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि मोहन राकेश किस आंदोलन से जुड़े हैं? बारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नई कहानी से। आधे अधूरे मोहन राकेश की कृति है, जी हाँ, नाटक। सिपाही की माँ कौन है? सिपाही की माँ आप तो जानते ही हैं, बिशन देई है, जिसको बिशनी कहा जाता है। सिपाही की माँ एकांकी में कुंती कौन है? तो कुंती जो रहती है ना वो पड़ोसन रहती है। रवेश क्या होता है? तो सोलह का ऑप्शन नंबर सी मोटे सूत की बुनी चादर। किसके कड़ों की मोती तारों की तरह चमकते हैं? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तारों के। कौन सी कृति मोहन राकेश की नहीं है? तो अट्ठारह का ऑप्शन नंबर सी इतिहास और आलोचना। सिपाही की माँ किस एकांकी संग्रह से लिया गया है? तो ये लिया गया है अंडे के छिलके तथा अन्य एकांकी से। मुन्नी और मानक की माँ का नाम क्या है? मुन्नी और मानक के माँ का नाम बिशन देई ही ना, यानी कि Bishni. Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर नाइन। और सबसे पहला सवाल कि प्रगीत जो है, प्रगीत जिसको इंग्लिश में कहा जाता है लिरिक्स, तो ये कैसा काव्य है? तो प्रगीत एक प्रबंध काव्य है। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है कि दूसरी परंपरा की खोज किसकी रचना है? दो का option number B Namvar Singh. Next question, Namvar Singh की कौन सी रचना है? तो वो है प्रगीत और समाज। अगला सवाल है कि नामवर सिंह ने बीए तथा एमए की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? तो वो बीएचयू से किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत का आदर्श कौन सा काव्य है? तो पाँच का ऑप्शन नंबर सी प्रबंध काव्य इनका भी काव्य सिद्धांत का आदर्श है। दुनिया की दुनिया को दुनिया की दुनिया की हाथ तरह तरह की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए। दुनिया की हाथ की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए, ये किस कवि की कविता का अंश है? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा केदारनाथ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि सहर्ष स्वीकार हैं कविता के रचयिता हैं। सात का ऑप्शन नंबर बी मुक्तिबोध सेवन का। ठीक है, एट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन प्रलय की छाया के कवि हैं? आठ का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। सच्चे अर्थों में प्रगीतात्मकता का आधार क्या है? नाइन का ऑप्शन नंबर सी समाज के विरुद्ध व्यक्ति। सातों सागर के पार एकाकीपन से ही मानो हार, यह किस कविता किस कवि की कविता का अंश है? तो उस कवि का नाम है शमशेर बहादुर सिंह। नामवर सिंह को कविता के नए प्रतिमान पर साहित्य अकेडमी पुरस्कार कब मिला था? तो मिला था उन्नीस सौ इकहत्तर में। तन गई रीढ़ किसकी कविता है? विजुअली बात है, Nagarjuna. Option number C is the correct answer. Nagarjuna के काव्य संसार के प्रगीत नायक का व्यक्तित्व किस प्रकार का है? तो वो है निष्कव्य फक्कड़। Option number C. Namvar Singh उन्नीस सौ सत्तर में किस किस विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए? तो वो जोधपुर विश्वविद्यालय में। ठीक है, पंद्रह नंबर सवाल है कि नामवर सिंह के गुरु कौन थे? तो गुरु थे हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब अब जो है चैप्टर नंबर टेन है, भाभी जी आपके हाथ का खाना तो बहुत जायकेदार है, यह किसने कहा? ये कहता है सुरेंद्र सिंह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेडमास्टर कलीराम ने किसे मैदान में झाड़ू लगाने के लिए कहा? तो दो का option number B Om Prakash Valmiki को कहा था, तभी उनके पिता ने देख लिया। खैर आप लोग तो पढ़े ही होंगे पूरा चैप्टर। जूठन के रचनाकार कौन है? तो वो है ओम प्रकाश वाल्मीकि। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सुखदेव सिंह त्यागी की लड़की की शादी किसने गांव भर की चारपाइयाँ ढोकर एकत्रित किया था? शादी में शादी में किसने गांव भर की चारपाई ढोकर एकत्रित किया था? तो फोर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लेखक के पिता ने। ओम प्रकाश वाल्मीकि को उन्नीस सौ तिरानवे में कौन सा पुरस्कार मिला था? डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना कौन सी है? जूठन है। ओम प्रकाश वाल्मीकि को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला? तो भारत रत्न नहीं मिला था, बाकी ये तीनों पुरस्कार मिले थे। आगे बढ़ते हैं, ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कब कहाँ हुआ था? तो आठ का option number A Barla Muzaffarpur Nagar Uttar Pradesh. लेखक को विद्यालय में झाड़ू लगाते हुए किसने देख लिया था? उनके पिताजी ने देख लिया था। ओम प्रकाश वाल्मीकि को प्यार से मुंशी जी कौन कहता था? तो उनके पिताजी ही कहते थे।
ओम प्रकाश वाल्मीकि हिंदी में किस आंदोलन से जुड़े महत्वपूर्ण रचनाकार हैं? तो दलित आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो लोदक बच्चा था वह शादी ब्याह के मौके पर उनके परिवार वालों को खाने के लिए क्या मिलता था? ठीक है, जो जब लोदक बच्चा था शादी ब्याह के मौके पर उन्हें परिवार वालों को खाने के लिए क्या मिलता था? जूठन मिलता था। बारह का option number D is the correct answer. Om Prakash Valmiki की रचना कौन सी है? तेरह का ऑप्शन नंबर बी, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र। सुखदेव सिंह त्यागी की लड़की की शादी में घर की सफाई का काम किसने किया? तो लेखक की माँ ने किया था। कौन सी रचना ओम प्रकाश वाल्मीकि की नहीं है? तो वो है प्रायश्चित। Option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अब ये चैप्टर नंबर नाइन का ही है जो कि अभी हम लोग कंप्लीट किए, नाइन टेन तो हो चुका है ना। तो अब देखिए चैप्टर नंबर नाइन का ही ये गेस और गाइड का है। पहला सवाल है कि प्रगीत और समाज के लेखक कौन है? तो वो है नामवर सिंह प्रगीत। नामवर सिंह द्वारा लिखी प्रगीत और समाज क्या है? तो ये एक निबंध है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नामवर सिंह को किस कृति पर साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो कविता के नए प्रतिमान पर। नामवर सिंह प्रधान संस्थापक थे आलोचना के। त्रैमासिक। राम की शक्ति पूजा किसकी कृति है? राम की शक्ति पूजा किसकी कृति है? तो फाइव का ऑप्शन नंबर बी निराला की। कामायनी के कवि कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कामायनी के कवि तो वो है प्रसाद। लिरिक का पर्याय क्या है? लिरिक का पर्याय मतलब प्रगीत। नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था? आठ का ऑप्शन नंबर ए अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस को। कौन सी कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की है? नाइन का ऑप्शन नंबर बी पृथ्वीराज रासो की भाषा। दस नंबर सवाल है कि कौन सी पुस्तक नामवर सिंह की नहीं है? तो वो है तिरिछ। राम की शक्ति पूजा किसकी कविता है? ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी निराला की। निम्नलिखित में कौन प्रत्यय की छाया के कवि हैं? बारह का ऑप्शन नंबर जी हाँ सी जयशंकर प्रसाद। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि तुलसीदास के रचयिता कौन है? आप जानते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कविता के नए प्रतिमान के लेखक बहुत आसान, नामवर सिंह, ऑप्शन नंबर डी। बाज की दाढ़ में आदमी का खून लग चुका है, यह किस कविता की पंक्ति है? तय तो यही था ऑप्शन नंबर डी। मैं तुम लोगों से दूर हूँ किसकी कविता है? ये मुक्तिबोध की कविता है, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल जूठन नाम के चैप्टर का। लेखक ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म हुआ था तीस जून उन्नीस सौ पचास को। सलाम कहानी संग्रह के कहानीकार हैं, यानी कि कौन है? तो वो है ओम प्रकाश वाल्मीकि।
दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र के लेखक कौन है? तो वो है, आप जानते ही हैं, ओम प्रकाश वाल्मीकि। जूठन क्या है? तो जूठन एक आत्मकथा है। जूठन में चित्रण हुआ है किस चीज़ का? तो सामाजिक विषमता का। ओम प्रकाश ने किस नाट्यशाला की स्थापना की? तो मेध, मेघदूत नामक। जूठन क्या है? जूठन एक आत्मकथा है। मेघदूत नामक नाट्यशाला कहाँ स्थापित हुई? तो ये स्थापित हुई थी महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है कि दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र के रचनाकार, ये तो बार बार आ रहा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ओम प्रकाश वाल्मीकि। जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है समझिए कि वो क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में भी बार बार रिपीट हुआ है। जूठन किस चेतना की रचना है? तो दस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दलित चेतना। अब और नहीं वाल्मीकि की कैसी कृति है? तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कविता। आत्मकथा लेखक की माँ किसके यहाँ काम करती थी? तो लेखक की माँ जो थी वो ब्रह्मदेव तगा के यहाँ काम करती थी। सुरेंद्र सिंह किसका पोता था? तो सुखदेव सिंह त्यागी का। कौन सा मास्टर है वो जो मेरे लड़के से झाड़ू लगवाए हैं? यह किसका कथन है? तो लेखक के पिताजी का है था ना। जी हाँ। स्कूल के हेडमास्टर का नाम क्या था? तो कलीराम नाम था उनका। आगे बढ़ते हैं फटाफट। चैप्टर नंबर देखिए, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है इलेवन चैप्टर का। ग्यारहवें चैप्टर का सबसे पहला सवाल कि मलयज की कौन सी रचना है? एक मिनट रुक जाएं, ये धुंधला क्यों आ रहा है? मलयज की कौन सी रचना है? वन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हंसते हुए मेरा अकेलापन। ठीक है, दूसरा सवाल है कि हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? तो दूसरा सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मलयज। ठीक है, तीसरा सवाल है कि लेखक मलयज की माँ का नाम क्या था? यहाँ पर थोड़ा सा धुंधला आ रहा है, आप लोग एडजस्ट कीजिएगा। मलयज की माँ का नाम क्या था? मैं खुद से ही अपने ज़ुबान से ही बोल दे रही हूँ, उनके माँ का नाम था Prabhavati. Option number A is the correct answer. कौन सी रचना मलयज की है? फोर का ऑप्शन नंबर सी जख्म पर फूल। मलयज ने किस मंत्रालय में नौकरी की? तो फाइव का ऑप्शन नंबर ए कृषि मंत्रालय में। मलयज छात्र जीवन में किस रोग से ग्रसित थे? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर सी क्षय रोग से ग्रसित थे। मलयज के अनुसार किस कर्म के बिना मानवीयता अधूरी है? तो सात का ऑप्शन नंबर ए रचनात्मक कर्म। मलयज के पिता का नाम क्या था? तो उनके पिता का नाम था त्रिलोकीनाथ वर्मा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि सेब बेचने वाली लड़की की आयु कितनी थी? तो सात आठ साल, मतलब यही उसकी उम्र होगी। मलयज ने एमए किस विश्वविद्यालय से किया? तो वो किए थे इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। सूचना केंद्र में लेखक को आकर्षित करने वाला अधीर व्यक्ति कौन था? तो ग्यारह का option number B Balbhadra Thakur. पेड़ किस लिए काटे जा रहे हैं? पेड़ पेड़ काटे जा रहे थे बारह का ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, ईंधन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलेज का जन्म कहाँ हुआ था? तो तेरह का ऑप्शन नंबर सी आजमगढ़ में हुआ था। मलेज ने जख्म पर फूल नामक कविता कब लिखी? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इकहत्तर में लिखी थी। निम्नलिखित में से कौन सी मलेज की आलोचना है? पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी कविता के साक्षात्कार। नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर ट्वेल्व यानी कि तिरिछ नाम है। उदय प्रकाश जी ने किस अंग्रेजी पत्रिका का संपादन किया? वन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एमिनेंस। ठीक है, ट्वेल्व ही है ना? जी हाँ, ट्वेल्व है। लेखक के पिता को बचपन में किस रोग की शिकायत थी? तो दो का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डिसाइटिस, अपेंडिसाइटिस। देखिए सिर्फ डिसाइटिस, डिसाइटिस लिखा गया है, अपेंडिसाइटिस। दो का ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तीसरा सवाल है कि उदय प्रकाश ने किस विश्वविद्यालय में एम ए किया? थ्री का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सागर विश्वविद्यालय सागर। उदय प्रकाश की कहानी कौन सी है? तो वो है तिरिछ। उदय प्रकाश ने किस पत्रिका के संपादन विभाग में काम किया था? फाइव का ऑप्शन नंबर ए दिनमान। उदय प्रकाश जी ने किस पत्रिका की सहायक संपादक थे? तो संडे मेल नई दिल्ली के संपादक थे। आगे बढ़ते हैं फटाफट। सातवां सवाल है कि लेखक के पिताजी शहर क्यों गए थे? तो सात का option number D is the correct answer, अदालत में पेशी के लिए गए थे। आठवां सवाल है कि लेखक को किसने बताया कि तिरिछ में काले नाग से सौ गुना ज़्यादा जहर होती है? तो आठ का ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा थानू, जो कि उसका दोस्त रहता है। लेखक के दुस्वप्न के सबसे खतरनाक पात्र कौन थे? तो वो थे हाथी और तिरिछ, ये दो खतरनाक पात्र थे, यानी कि कैरेक्टर थे। लेखक को सपने में क्या करने की आदत थी? तो बेशक बोलने और चीखने की आदत थी। लेखक को किसने तीन तीन सौ के नोट दिए? तो डॉक्टर पंत ने दिए थे। अगला सवाल, लेखक के पिताजी ट्रैक्टर से कहाँ उतरे थे? तो वो उतरे थे मिनर्वा टॉकीज के पास। अगला सवाल है कि कौन सी कहानी उदय प्रकाश जी की नहीं है? तेरह का ऑप्शन नंबर ए वारिस। अगला सवाल है कि उदय प्रकाश के अनुसार दशहरे के दिन किस चिड़िया को ज़रूर देखना चाहिए? तो उनके अनुसार नीलकंठ को ज़रूर देखना चाहिए। खतरनाक सपनों में लेखक का सबसे बड़ा अस्त्र क्या था? तो सबसे बड़ा अस्त्र था आवाज़, यानी कि वो चिल्लाया करते थे, बुलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चैप्टर नंबर थर्टीन शिक्षा चैप्टर का है। पहला सवाल कि जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था? यहाँ पर थोड़ा धुंधला आया है लेकिन मैं पढ़ दे रही हूँ तो आप लोग समझ जाइएगा। थोड़ा सा धुंधला आ गया है, पता नहीं क्यों, बाकी सब तो ठीक था। जय कृष्णमूर्ति का जन्म वन का ऑप्शन नंबर है बारह मई अठारह सौ पंचानवे को। दूसरा सवाल है कि जय कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या था? तो पूरा नाम था जिद्दू कृष्णमूर्ति। जय कृष्णमूर्ति का जन्म कहाँ हुआ था? तो जय कृष्णमूर्ति का जन्म हुआ था आंध्र प्रदेश में। ठीक है, जे कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा शिक्षा। जे कृष्णमूर्ति की शिक्षा कृति क्या है? ये क्या है एक? तो संभाषण है। ठीक है, लेखक के अनुसार कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने से कहीं ज़्यादा कठिन क्या है? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर सी, जीवन को समझना कहीं ज़्यादा कठिन है। मेधा कहाँ नहीं हो सकती? तो मेधा वहाँ नहीं हो सकती जहाँ भय हो, यानी कि सेवन का ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि लेखक के अनुसार सच्ची शिक्षा हमें क्या देती है? तो सच्ची शिक्षा जो है ना हमें व्यापकता देती है। अगला सवाल है कि जे कृष्णमूर्ति के अनुसार मानव के विचारों को, उसके संबंधों तथा उसके प्रेम को कौन नष्ट कर देता है? तो नाइन का ऑप्शन नंबर डी, भय नष्ट कर देता है। दस नंबर सवाल है कि the first and last freedom किसकी कृति है? तो जे कृष्णमूर्ति की कृति है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बचपन में किस वातावरण में रहना आवश्यक है? तो वो है स्वतंत्र वातावरण। फटाफट आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, जे कृष्णमूर्ति के अनुसार संपूर्ण विश्व संपूर्ण विश्व किस ओर अग्रसर है? तो वो अग्रसर है नाश की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिंदगी का क्या अर्थ है? जिंदगी का अर्थ पाठ के हिसाब से आप लोगों को बताना है, सत्य की खोज करना है। ठीक है, साम्यवादी किससे लड़ रहा है? तो साम्यवादी जो है वो पूंजीपति से लड़ रहा है। माँ की मृत्यु के समय जे कृष्णमूर्ति जो है वो कितने वर्ष के थे? दस वर्ष के थे, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए सबसे पहला सवाल, इसको फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। मलेज का जन्म हुआ था, वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतीस। मलेज का मूल नाम क्या था? तो भरत जी श्रीवास्तव। तीसरा सवाल है कि कौन सी कथन सही है? थ्री का ऑप्शन नंबर ए, रचा हुआ यथार्थ भोगे हुए यथार्थ से अलग है। हंसते हुए मेरा अकेलापन किसकी कृति है? फोर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मलेज की कृति है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, मलेज का मूल नाम क्या था? तो फाइव का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भरत जी श्रीवास्तव। कविता संग्रह है, तो कविता संग्रह कौन सा है? जख्म पर फूल, जख्म पर धूल, ये है कविता संग्रह, यानी कि कविता का किताब है। हर आदमी उस संसार को रचता है जिसमें वह जीता है और वह भोगता है। यह कथन किसका है? तो आठ का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मलयज जी की। कौन सी रचना मलयज जी की है? तो वो है कविता के साक्षात्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी कृति मलयज की नहीं है? तो जो कृति मलयज की नहीं है वो है डी, यानी कि सुने राधिके, सुने रा, सुनो राधिके। सुरक्षा कहाँ हो सकती है? तो सुरक्षा जो है ना वो चुनौती को झेलने में हो सकती है। रचने और भोगने का रिश्ता कैसा होता है? तो वो होता है द्वंद्वात्मक। ठीक है, नेक्स्ट तिरिछ नाम के चैप्टर का पहला सवाल कि उदय प्रकाश का जन्म हुआ था, वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक जनवरी उन्नीस सौ बावन को। कौन सी कृति उदय प्रकाश की है? तो सही जवाब दरियाई घोड़ा, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं फटाफट, आप लोग मिलाते चलिए। कौन सी कृति उदय प्रकाश की नहीं है? थ्री का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा टूटा हुआ फूल। तिरिछ कैसी कहानी है? तो फोर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा प्रतीकात्मक। पिताजी की मृत्यु कैसे होती है? तो फाइव का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मानसिक सदमे और अधिक रक्तस्राव से।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि तिरिछ कहानी के पिताजी का नाम क्या है? तो पिताजी का नाम है, आप जानते हैं, राम स्वारथ प्रसाद। सिक्स का ऑप्शन नंबर बी। अरेबा परेबा उदय प्रकाश की कैसी कृति है? तो सेवन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कहानी संग्रह। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है कि कहानीकार को सपने में बोलने और चीखने की आदत है, यह किसने बतलाया? तो एट का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कहानीकार की माँ ने। तिरिछ को कैसी कहानी माना जाता है? तो तिरिछ को जो है ना वो जादुई यथार्थ की कहानी माना जाता है। तिरिछ तिरिछ कहानी की केंद्रीय घटना का संबंध किससे है? तो संबंध है, जी हाँ, कहानीकार के पिता से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहानीकार तिरिछ की लाश को जलाने जंगल में किसके साथ गया था? तो वो गए थे थानू के साथ। ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी। पंडित राम अवतार क्या थे? तो वो ज्योतिषी और वैद्य दोनों थे। तिरिछ कहानी के कहानीकार कौन है? खैर आप जानते ही हैं, उदय प्रकाश है, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि तिरिछ के लेखक हैं, कौन है लेखक? तो वो हैं, जी हाँ, उदय प्रकाश। तिरिछ क्या होता है? तो तिरिछ आप जानते हैं, ये एक विषखापर यानी कि जहरा जहरीला लिजार्ड होता है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। तेरह जिसका नाम है शिक्षा। पहला सवाल है कि जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था? वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बारह मई अठारह सौ पंचानवे को। जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम, दो का option number B Jiddu Krishnamurti. The first and last freedom किसकी कृति है? जैसा कि आप लोगों को पता है जे कृष्णमूर्ति की कृति है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। लिडबेटर किनमें विश्व शिक्षक का रूप देखते हैं? तो फोर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गांधी में। ठीक है, जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था? फाइव का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बारह मई अठारह सौ पंचानवे को, अठारह सौ पंचानवे। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि जय कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? सिक्स का option number D is the correct answer. वे प्राय बोलते थे, संभाषण करते थे। शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? सेवन का option number D J Krishnamurti है। जय कृष्णमूर्ति का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो वो हुआ था आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि the first and last freedom के रचनाकार, खैर आप जानते ही हैं इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी रविंद्रनाथ ठाकुर। एक मिनट रुक जाइए। The first and last freedom, जी हाँ, the first and last freedom three का option number C J Krishnamurti, sorry यहाँ पर रविंद्रनाथ ठाकुर नहीं होगा, option number B, option number D होगा J Krishnamurti. Option number D is the correct answer.
अब देखिए यहाँ पर चैप्टर नंबर थर्टीन तक तो कंप्लीट हो गया जो कि Gadhkhand का था। Gadhkhand में टोटल जो है ना थर्टीन यानी कि तेरह चैप्टर है। अब यहाँ से स्टार्ट होगा फिर से चैप्टर नंबर वन से जो कि काव्यखंड का होगा, और काव्यखंड में भी जो है ना इसमें भी थर्टीन चैप्टर है, ठीक है, थर्टीन चैप्टर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला चैप्टर जिसका नाम है क्या, कड़बक। और इसका सबसे पहला सवाल कि कड़बक के कवि कौन है, 2019 के एग्जाम में पूछा हुआ ये सवाल है। तो कड़बक के कवि कौन है, खैर आप लोग तो जानते ही हैं, option number C Malik Mohammad Jaisi. फटाफट चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल देखिए, जायसी रचित पद्मावत की भाषण क्या है, ये भी पूछा हुआ सवाल है।
पद्मावत की भाषा आप लोगों को बताना है कि कौन सा लैंग्वेज है। तो दो का option number A Awadhi, Awadhi is the correct answer. तीसरा सवाल कि मलिक मोहम्मद जायसी की कविता कौन सी है? तो इनकी कविता है कड़बक। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर है कि जायसी ने किस दोष से युक्त होते हुए भी गुणवान है? जायसी किस दोष से युक्त होते हुए भी गुणवान है? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी नेत्र दोष। ठीक है, कड़बक के रचयिता हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। कड़बक के रचयिता आप तो खैर जानते ही हैं, मलिक मोहम्मद जायसी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मलक मलिक मोहम्मद जायसी जो है ना, ये कवि हैं। कैसे कवि हैं, क्वेश्चन पूछा हुआ है, बताइए। ये एक प्रेम के पीर के कवि हैं। ठीक है, मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म कब हुआ था? तो सेवन का ऑप्शन नंबर सी चौदह सौ बानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर एट है कि पद्मावत किसकी रचना है, ये भी सवाल पूछा हुआ है और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी मलिक मोहम्मद जायसी ही होंगे, क्योंकि उन्हीं का चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है उन्हीं का लगेगा। जायसी का जन्म किस प्रदेश में हुआ? तो उनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जायसी के पिता का नाम क्या था? तो पिता का नाम था शेख यमरेज। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि मलिक मोहम्मद जायसी किस शाखा के कवि हैं? तो वो प्रेम मार्गी शाखा के कवि हैं। ठीक है, next question, question number twelve है कि जायसी थे, क्या थे? धनवान तो होगा नहीं, ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर ए नहीं, पहलवान भी नहीं था, नहीं होगा। Option number C is the correct answer, फकीर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जायसी का जन्म स्थान कहाँ है? तो जायसी का जो जन्म स्थान है वो है Amethi. Option number D will be the correct answer. Jaisi Hindi साहित्य की किस काव्य धारा से जुड़े थे? तो वो जुड़े थे प्रेम मार्गी शाखा के, और ये प्रेम के पीर के कवि के नाम से जाने जाते हैं। जायसी के काव्य का मुख्य रस क्या है? मुख्य रस है श्रृंगार रस। आगे बढ़ते हैं, जायसी की काव्य की भाषा कौन सी है? काव्य की भाषा बताना है तो वो है अवधी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। जायसी ने रत्नसेन तथा पद्मावती की कथा को किस प्रकार जोड़ा है? तो रक्त की रूप लेई, रक्त रूप लेई द्वारा जोड़ा है। जायसी का काव्य किस प्रकार गंभीर एवं व्यापक है? तो समुद्र की भांति गंभीर एवं व्यापक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि जायसी ने रत्नसेन एवं पद्मावती की कथा को किसके द्वारा सींचा है? तो सींचे जो है ना, वो सींचे हैं अपने आंसुओं से, option number A. Next question की तरफ बढ़ते हैं, कड़बक कहाँ से लिया गया है बताइए। ऑप्शन ए तो नहीं होगा आखिरी गुलाम, बी में है अखरावट, सी में है मधुमालती और डी में पद्मावत। जी हाँ, option number D is the correct answer, Padmavat. अगला सवाल है कि मलिक मोहम्मद जायसी किस परंपरा के कवि हैं?
ऑप्शन ए में है सगुण भक्ति धारा परम भक्ति परंपरा, बी में है सगुण राम भक्ति परंपरा और सी में है प्रेम ख्यानक काव्य परंपरा। तो जी हाँ, option number C is the correct answer, Premakhyanak काव्य परंपरा। इनमें से प्रेम के पीर के कवि कौन है? कौन है भाई? इसका ऑप्शन नंबर ए जायसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जायसी ने अपने आँख की उपमा किससे की है? तो ये अपने आँख की उपमा की है दर्पण से, ऑप्शन नंबर डी। कौन सी कृति जायसी की नहीं है? ऑप्शन ए में है पद्मावत, ये तो जायसी की है। अखरोट, ये भी जायसी की है। आखिरी कलाम, ये भी जायसी की है। तो option number D is the correct answer, Mrigavati, ये हो जाएगा सही जवाब, ये जायसी की नहीं है। Next question, question number twenty five है कि जायसी किस तरह के कवि हैं? तो वो एक सूफी कवि है, option number B is the correct answer. Sumeru का पर्याय क्या है? मतलब सुमेरु का बताना है, मतलब क्या होता है। ऑप्शन ए नीलगिरी तो होगा नहीं, मलियागिरी भी नहीं होगा, हिमालयगिरी भी नहीं होगा, ये तीनों नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer. पाठ्य पुस्तक में संकलित कड़बक कहाँ से लिए गए हैं? तो ये कड़बक जो लिया गया है ये पद्मावत से लिया गया है, option number D. Malik Mohammad Jaisi किस शाखा के कवि हैं? इंपॉर्टेंट सवाल है। सही जवाब होगा प्रेम मार्गी शाखा। कौन सी कृति जायसी की नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा option number D Mrigavati. Next question, Malik Mohammad Jaisi के पिता का नाम क्या है? तो उनके पिता का नाम है मलिक शेख ममरेज। ठीक है, बाईं आंख और कान से वंचित थे, कौन थे? मलिक मोहम्मद जायसी थे, यानी कि इनका बायां आंख और कान नहीं था, बाईं आंख से और देख, बाईं आंख से देख नहीं सकते थे और बाईं कान से सुन नहीं सकते थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि मलिक मोहम्मद जायसी का निवास स्थान क्या है? निवास स्थान है जयस कब्र अमेठी, उत्तर प्रदेश, यूपी से बिलोंग करते थे। जायसी के गुरु का नाम क्या था? गुरु का नाम था सूफी संत शेख मोहिदी। इंपॉर्टेंट सवाल है, option number C is the correct answer. Syed Ashraf Jahangir Jaisi के कौन थे? तो क्या वो गुरु थे? तो जी हाँ, गुरु ही थे, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि जायसी का निधन किस वर्ष हुआ? तो उनका निधन हुआ था पंद्रह सौ अड़तालीस, इज the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है सूरदास के पद, यानी कि इसमें सूरदास के पद दिए गए हैं। देखिए सबसे पहला सवाल है कि सूरदास की कौन सी रचना है? तो इनकी रचना है Sursagar, option number D is the correct answer. चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। साहित्य लहरी किनकी रचना है? जैसी तो होगा नहीं, ठीक है, यानी कि Surdas, option number B. Surdas का ही चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो रहा है तो इन्हीं का होगा। सूरदास किस धारा के कवि हैं? तो ये जो है ना कृष्ण, कृष्णाश्रयी के कवि हैं, यानी कि कृष्ण भक्ति से ये रिलेटेड है। सूरदास के दीक्षा गुरु का नाम क्या था? इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा ये। क्या नरहरिदास था? बोले नरहरिदास तो नहीं होगा, विट्ठलनाथ तो होगा नहीं, आनंद दास भी नहीं होगा, Vallabhacharya is the correct answer, option number C, यही थे दीक्षा गुरु। सूरदास किस भाषा के प्रसिद्ध कवि हैं? तो सूरदास जो है ना ये एक ब्रज भाषा के प्रसिद्ध कवि हैं। Option number C will be the correct answer. Question number six है, कृष्ण भक्ति शाखा के कवि कौन है? तो कृष्ण भक्ति शाखा के कवि है सूरदास। और जो स्टार्टिंग में हम लोग जायसी पढ़े थे वो प्रेम, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि वो जो है ना प्रेम के पीर के कवि के रूप में जाने जाते हैं, ये ज़रूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि वात्सल्य के विश्व में अद्वितीय कवि कौन है? तो सेवन का ऑप्शन नंबर ए सूरदास ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, कृष्ण कहाँ बैठकर भोजन कर रहे हैं? तो जैसा कि काव्य में बताया गया है वो नंद बाबा की गोद में बैठकर भोजन कर रहे हैं। कौन सी रचना सूरदास की नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं क्योंकि ये सूरदास का लिखा हुआ है। साहित्य लहरी ये भी लिखा हुआ है, सूर सरावली ये भी लिखा गया है, सतसई इज द करेक्ट आंसर जो है ये नहीं लिखा गया है सूरसागर सूरदास के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दसवां सवाल है कि सूरदास हिंदी साहित्य के किस काल के कवि हैं? तो वो है भक्ति काल के, ऑप्शन नंबर बी। सूरदास किस भक्ति के कवि हैं? तो कृष्ण भक्ति, देखिए ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है कृष्ण भक्ति। कौन सी रचना सूरदास की है? तो सूरदास की है सूरसागर, ऑप्शन नंबर सी। भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूज्य थे? किस कवि के पूज्य थे? आप लोगों को पता है, ऑप्शन नंबर डी सूरदास। सूरदास याद रखिएगा ये कृष्ण भक्ति से रिलेटेड है, ठीक है, मतलब कि इनकी जो भी काव्य है वो कृष्ण भक्ति पर आधारित है। प्रस्तुत प्रथम पद में कृष्ण को किसको सूचना दी जाती है? तो सूचना दी जाती है भोर होने की, मतलब कृष्ण को जो है ना भोर होने की सूचना दी जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि सूरदास की अनुमानित जन्म तिथि क्या है? अनुमान लगाकर मतलब बताइए इसका, इनका जन्म तिथि क्या है? तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी चौदह सौ पचहत्तर इज द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, कछुक कात कछुक धरनी गिरावत छवि निरखती नंदरनिया में कौन सा अलंकार है? सोलह का ऑप्शन नंबर डी अनुप्रास अलंकार। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि कवल कुसुम फूले ना नर नारी सुरश्याम में कौन सा अलंकार है? तो सत्रह का option number B is the correct answer अनुप्रास। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि सूरदास की रचना की भाषा क्या है? भाषा आप लोगों को बताना है, वो है ब्रज भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरदास किस मार्ग में दीक्षित हुए? तो सूरदास जो है ना ये पुष्टि मार्ग, option number C. Next question, Sursagar किस भाषा में रचित है? तो ब्रज भाषा में ही रचित है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। वल्लभाचार्य से मिलने के पूर्व सूर किस भाव के पद गाते थे? तो वो गाते थे दैन्य पद के।
सूरसागर किसकी रचना है? तो 22 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सूरदास। द्वितीय पद में किस खाद्य पदार्थ का उल्लेख नहीं हुआ है? तो 23 का देखिए, दही का तो उल्लेख हुआ है, माखन का भी उल्लेख हुआ है, मिश्री का भी उल्लेख हुआ है, यानी कि option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 है, कनिया का क्या अर्थ होता है? कनिया का मतलब होता है गोद। कनिया में ही यानी कि गोद में ही बैठकर जो है श्री कृष्ण वो भोजन कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर 25 है कि सूरदास की कृति है, तो सूरदास की कृति है Sahitya Lahari, option number C. Next question की तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कवि अष्टछाप का नहीं है? तो 26 नंबर क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी जायसी है। ठीक है, सूरदास के संकलित पदों में कौन सा रस है? तो इनके पद में वात्सल्य रस है, ऑप्शन नंबर सी। सूरदास की भूख है किस चीज़ की? कृष्ण की जूठन की ना, तो जी हाँ, 28 का ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। सूरदास का निधन कब हुआ? तो सूरदास का निधन हुआ था पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। सूरदास का जन्म स्थान क्या है? तो जन्म स्थान है दिल्ली, दिल्ली में इनकी, इनका जन्म हुआ था। सूरदास का जन्म कब हुआ? तो 1478 ईस्वी में हुआ था। सूरदास का निवास स्थान क्या है? तो निवास स्थान ऑप्शन ए में है गऊघाट, बी में है वृंदावन, डी में, सी में है पारसेली, पारसोली ग्राम और डी में है इनमें से सभी। तो option number D is the correct answer, इनमें सभी। क्वेश्चन नंबर 33 है, सूरदास का दीक्षा काल क्या है? 33 का ऑप्शन नंबर सी 15 से 9 से 10। ठीक है, तमचूर का अर्थ क्या होता है? इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, तमचूर का मतलब होता है मुर्गा। भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूज्य थे? तो ये पूज्य थे सूरदास, तो जी हाँ, 35 का ऑप्शन नंबर डी सूरदास ही होगा। सूरदास के पूज्य थे, मतलब कि सूरदास, ये याद रखिएगा, सूरदास जो है ना ये श्री कृष्ण भक्ति धारा से रिलेटेड है। ये श्री कृष्ण को अपना आप यूँ कह सकते हैं एक आधार बनाकर, मतलब कि इनकी जितनी भी कविताएं होती थी वो कृष्ण भक्ति पर आधारित होती थी। आगे बढ़ते हैं, अब चैप्टर नंबर 3 देखिए ये रहा, जिसका नाम है तुलसीदास के पद, यानी कि इसमें तुलसीदास का पद दिया गया है। तो इसका पहला सवाल स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि तुलसीदास किस काल के कवि थे? इंपॉर्टेंट सवाल है पूछा हुआ, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, भक्ति काल के कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा सवाल है कि तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था राजापुर बांदा, उत्तर प्रदेश, यूपी में।
विनय पत्रिका की भाषा है, ये भी सवाल पूछा हुआ है 2020 में। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अंतर्वेदी यानी कि ब्रज भाषा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो दीक्षा गुरु बताएं, नाम क्या होगा? अग्रदास तो होगा नहीं, सूरदास भी नहीं होगा, महादास भी नहीं होगा। Option number B is the correct answer, Narharidas. Tulsidas का जन्म कब हुआ? फाइव का ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी। तुलसीदास की माता का नाम क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा हुआ सवाल है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी हुलसी। तुलसीदास का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुलसीदास की पत्नी का नाम आप लोगों को बताना है। उनकी पत्नी का नाम रत्नावली था, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, काशी में कितने वर्षों तक रहकर तुलसीदास ने शिक्षा प्राप्त की? तो नाइन का ऑप्शन नंबर ए दस वर्षों तक। दसवां सवाल है कि दूसरे पद में तुलसी ने अपना परिचय किस रूप में दिया? तो इसका सही जवाब क्या होगा? भिखारी के रूप में। Option number C is the correct answer. ग्यारह नंबर सवाल है कि रामचरितमानस किसकी रचना है? तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी तुलसीदास की। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तुलसीदास को किस चीज़ की भूख है? तो उनको जो है ना भूख है अपनी भक्ति की, ठीक है। रामचरितमानस का प्रधान रस क्या है? तो थर्टीन का ऑप्शन नंबर डी भक्ति रस। तुलसीदास के पठित पद किस भाषा में है? तो option number D is the correct answer Awadhi भाषा में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि तुलसीदास किस शाखा के कवि हैं? तो वो है राम मार्गी शाखा के कवि। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि तुलसीदास ने प्रथम पद में किस स्तुति किसकी स्तुति की है? तो सीता जी की स्तुति किए हैं अपने पद में। तुलसीदास के दोनों पदों में किस रस की व्यंजना हुई है? तो वो हुई है भक्ति रस की, क्योंकि दोनों जो है ना भक्ति पर ही आधारित है। मानस रामचरितमानस का रचना समय क्या है, यानी कि कब इसको रचित किया गया? तो संभवतः सोलह सौ इकतीस में इसको रचित किया गया था। तुलसीदास ने प्रथम पद में अपना परिचय किस रूप में दिया है? तो सीता के दास के रूप में उन्होंने अपना परिचय दिया है। कौन तुलसीदास के मित्र नहीं है? तो महाराजा मानसिंह तो ये तो हैं, सूरदास भी हैं और नाभादास भी है। टोडरमल जो है ना तुलसीदास के मित्र नहीं है, बीस का ऑप्शन नंबर सी। इनमें से कौन सी रचना तुलसी की नहीं है? इक्कीस का option number D is the correct answer, Radha Stuti. Next question, कौन सी रचना तुलसीदास की है? तो वो हो जाएगा विनय पत्रिका, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है कि कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो पार्वती मंगल भी है, वैराग्य संदीपनी भी है, कवितावली भी है। ऑप्शन नंबर सी आखिरी कलल ये नहीं है, तो option number C is the correct answer, सही जवाब हो जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि कबहुक अम्ब अवसर पाई में अम्ब संबोधन किसके लिए है? तो अम्ब संबोधन है सीता के लिए।
हनुमान बाहुक को तुलसीदास की किस कृति का एक अंग माना जाता है? तो कवितावली का एक अंग माना जाता है, बी सही हो जाएगा। तुलसीदास का मूल नाम क्या था? सवाल पूछा हुआ है, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी राम बोला। निम्नलिखित में रामचरितमानस क्या है? रामचरितमानस जो है वो एक महाकाव्य है। रामचरितमानस की भाषा क्या है? वो है अवधी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवितावली के रचनाकार कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए दो दो बार पूछा गया है। इसका सही जवाब क्या होगा? Option number B Tulsidas. Tulsidas के शिक्षा गुरु कौन थे? तो शिक्षा गुरु थे शेष सनातन। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सी रचना तुलसी की है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा विनय पत्रिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवितावली के रचनाकार कौन है? कवितावली के रचना, रचनाकार सूरदास हैं। ठीक है, थर्टी टू का। पाठ्य पुस्तक में संकलित तुलसी के पद तुलसीदास की किस कृति से लिए गए हैं? थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर डी विनय के पद से लिए गए हैं। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि कौन सी कृति तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है? थर्टी फोर का option number B Panchavati. Thirty five number question है कि कौन सी कृति तुलसी द्वारा रचित है? तो थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी रामचरितमानस। मानस की रचना कब हुई? तो मानस की रचना हुई थी सोलह सौ इकतीस ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी। गरीब नवाज कौस कैसा शब्द है? तो ये एक विदेशज शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ्य पुस्तक में संकलित तुलसी के पद तुलसीदास की किस कृति से लिए गए हैं? तो इसका डी हो जाएगा विनय के पद से लिए गए हैं। तुलसीदास का मूल नाम क्या है? राम बोलाना। थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुलसीदास गाया करते थे, क्या गाया करते थे? तो भरत भय ठाढ़े करजोरी, ये है, यही गाया करते थे। आगे बढ़ते हैं अब चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है छप्पय। इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहला सवाल है कि नाभादास की कौन सी रचना है? नाभादास की रचना है छप्पय, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, छप्पय शीर्षक कविता के छप्पय शीर्षक के रचयिता कौन है? रचयिता अभी आप लोगों को बताया गया, ऑप्शन नंबर सी नाभादास है। ठीक है, नाभादास किसके समकालीन थे? तो वो समकालीन थे तुलसीदास के। फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि नाभादास का काव्य रचना क्षेत्र था, तो काव्य रचना क्षेत्र था वृंदावन। क्वेश्चन नंबर फाइव की नाभादास जी किस धारा के संत थे? तो वो वैष्णव दर्शन धारा के संत थे। नाभादास किस धारा के कवि थे? तो कवि थे सद्गुणोपासक रामभक्त धारा। ठीक है, सिक्स का ऑप्शन नंबर बी। सेवन का नाभादास की राम भक्ति मर्यादा के स्थान पर मर्यादा के स्थान पर माधुर्य भाव का पुट था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नाभादास का जन्म कब हुआ था? तो जन्म हुआ था पंद्रह सौ सतहत्तर, पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में अनुमानित यानी कि अनुमान लगाकर। बीजक के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कबीर दास। दस नंबर सवाल है कि किसकी कविता को सुनकर कवि नाभादास सिर झुका लेते हैं? तो दस का ऑप्शन नंबर ए सूरदास की। ठीक है, नाभादास का स्थायी निवास कहाँ था? स्थायी निवास आप यूं कह सकते हैं Vrindavan, option number A. Question number twelve है कि कौन सी रचना नाभादास की है? तो बारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भक्तकाल। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि छप्पय कितनी पंक्तियों का छंद होता है? छप्पय छह पंक्तियों का छंद होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि कानी का अर्थ होता है। चौदह नंबर सवाल है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी विश्वास या फिर प्रतीति। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि सूर के कवित्व को सुनकर सभी क्या करते थे? तो सभी सिर हिलाते थे। अगला सवाल है कि सुर कवित्व सुनी कौन काव्य में कौन सा अलंकार है? तो इसमें अनुप्रास अलंकार है। अगला सवाल है कि कबीर किसमें भेद नहीं करते हैं? तो वो भेद नहीं करते हैं हिंदू और मुसलमानों में। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि संपूर्ण भक्तमाल में किस छंद की व्यंजना है? तो छंद की व्यंजना है छप्पय। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि नाभादास में जाति पाति एवं वर्णाश्रम का खंडन किस कवि के छप्पय में किया गया है? तो वो किया गया है कबीर के छप्पय में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कबीर दास किस शाखा के कवि हैं? तो कबीर दास जैसा कि आप जानते हैं ये निर्गुण शाखा के कवि हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि नाभादास का उदय हिंदी साहित्य के किस काल में हुआ था? तो वो हुआ था भक्ति काल में। भक्तमाल के रचयिता कौन है? भक्तमाल के रचयिता है नाभादास। अगला सवाल, सबके हित का वचन कौन कहता है? पाठ के अनुसार आपको बताना है, वो है कबीर। नाभादास के दीक्षा गुरु हैं, दीक्षा गुरु हैं स्वामी अग्रदास अग्रअली। विमल बद्धि हो तास की जो यह गनु श्रावणनी धरे, यह पंक्ति किस शीर्ष कविता से है? तो 25 का option number D is the correct answer छप्पय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाभादास की कविता किन दो कवियों के बारे में है? तो वो है कबीर एवं सूरदास। नाभादास किस के शिष्य थे यानी कि स्टूडेंट थे? तो वो स्टूडेंट थे स्वामी अग्रदास के। नाभादास किस काल के कवि थे? नाभादास थे भक्ति काल के कवि। Option number A is the correct answer. Bhaktamal का रचना काल क्या है? आप लोगों को रचना काल बताना है।
पंद्रह सौ पचासी से छियानवे ये है रचनाकाल। आगे बढ़ते हैं, तीस नंबर क्वेश्चन की भक्तमाल में संकलित है छप्पय, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अब चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम है कवित, इसका स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल, फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो ज़रूर करें और इस सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करें। क्वेश्चन नंबर वन आ चुका है, कवित शीर्षक कविता के कवि कौन है? वन का option number B is the correct answer, Bhushan है। दूसरा सवाल कि भूषण के पिता का नाम था, क्या नाम था? Ratnakar Tripathi, option number A. Question number three है कि निम्नलिखित में कौन सी रचना भूषण की है? थ्री का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा शिवराज भूषण। क्वेश्चन नंबर फोर कि भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है? तो वो पाया जाता है वीर रस। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि छत्रसाल दशक में छंद है, तो ये इसमें दस छंद है, option number D is the correct answer. Bhushan के प्रथम खंड में कौन सा रस है? उनमें है वीर रस, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि भूषण रीतिकाल के किस धारा के कवि हैं? सेवन का option number D is the correct answer, रीतियुक्त धारा के। क्वेश्चन नंबर एट है कि कवित के प्रथम पद में कौन सा रस है? तो वीर रस है, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि कवित के द्वितीय पद में किस रचना की अभिव्यंजना हुई है? वो हुई है विभत्य रस की, option number D is the correct answer. Chhatrasal की तलवार में कौन सा, छत्रसाल की तलवार ने कौन सा रूप धारण कर रखा है? तो दस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रौद्र रूप धारण कर रखा है, ठीक है ना। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि छत्रसाल की तलवार काली देवी को क्या प्रदान करती है? तो काली देवी, देवी को भोजन प्रदान करती है। देखिए आप लोग वीडियो को बीच में लाइक शेयर ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है ना, शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि कौन सी कृति भूषण की है? तो बारह का ऑप्शन नंबर बी है शिवा बापनी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि कवि भूषण की उपाधि दी, दी थी, कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? तो ये आपको पता होना चाहिए, चित्रकूट के सोलंकी राजा रुद्रशाह ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि लागती लपकी कंठ बैरिन की नागनी सी में कौन सा अलंकार है? तो इसका सही जवाब अनुप्रास अलंकार। आगे बढ़ते हैं, भूषण ने मुख्यतः किस भाषा में रचना की है? तो रचना किए हैं ब्रज भाषा में, ब्रज भाषा में ज़्यादातर। भूषण ने समुद्राग्नि से किसकी तुलना की है? तो समुद्राग्नि से शिवाजी की तुलना किए हैं।
भूषण के द्वितीय छंद में किस रस की अभिव्यंजना हुई है? तो रौद्र रस की अभिव्यंजना हुई है। तेज तम अंश पर कान्हा जिमी कंस पर यो मलेच्छ वंश पर शेर शिवराज है, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता की है? तो ये कवित नाम की कविता की है। शिवराज भूषण कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है? तो शिवराज भूषण में याद रखिएगा 105 अलंकारों का निरूपण हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि शिवा बावनी के कितने मुक्तकों में छत्रपति शिवाजी की वीरता का बखान किया गया है? तो बावन बावन मुक्तकों में। छत्रसाल दशक किसकी कृति है? तो ये कृति है भूषण की। अगला क्वेश्चन, भूषण के प्रिय नायक कौन है? तो नायक है छत्रपति शिवाजी और छत्रसाल। शिवाजी के पुत्र का नाम क्या था? तो उनके पुत्र का नाम था Shahu ji, option number B. Shivraj Bhushan किसकी कृति है? तो ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर बी भूषण की कृति है। छत्रसाल दशक के कितने छंदों में महाराजा छत्रसाल की वीरता का यशोगान किया गया है? तो लगभग दस छंदों में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि भूषण किस काल के कवि थे? भूषण जो थे वो एक रीति काल के कवि थे। शिवा बावनी में कितने मुक्तक हैं? शिवा बावनी में बावन मुक्तक हैं। शिवा बावनी में कितने मुक्तक? बावन ना, अट्ठाईस का option number C is the correct answer, बावन। ठीक है। चिंतामणि त्रिपाठी भूषण के कौन थे? तो वो भाई थे। तीस तीस नंबर सवाल है कि शिवा बावनी में किसकी वीरता का बखान है? शिवाजी की। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर देखिए सिक्स है तुमुल कोलाहल कलह में। चैप्टर नंबर सिक्स है कि तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? तो वो हैं जयशंकर प्रसाद राइटर। ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है कि कामायनी के रचयिता कौन है? कामायनी के रचयिता भी जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयशंकर त्रिपाठी ने कौन सी कविता लिखी? तो वो लिखे थे तुमुल कोलाहल कलह में। आंसू किसकी रचना है? आंसू भी जो है ना, ये भी जयशंकर प्रसाद की ही रचना है। जयशंकर प्रसाद हिंदी साहित्य के किस काल के कवि थे? तो ये आधुनिक काल के कवि थे। ध्रुव स्वामिनी कैसी कृति है? पूछा हुआ सवाल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नाटक है। ठीक है। जयशंकर प्रसाद का जन्म कब हुआ था? तो जन्म हुआ था उन्नीस सौ नवासी में। कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? तो प्रायश्चित भी है, ध्रुव स्वामिनी भी है, कामना भी है। Option number B is the correct answer, Sursagar नहीं है। ठीक है। कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की है? तो ऑप्शन नंबर सी कंकाल।
जयशंकर प्रसाद के पिता थे शिवरत्न साहू। जयशंकर प्रसाद कितनी वर्ष की अवस्था में पितृविहीन हुए थे? तो बारह वर्ष की अवस्था में। प्रसाद जी की किस कृति में आधुनिक मानव सभ्यता की मार्मिक समीक्षा की गई है? तो कामायनी में की गई है, option number D. Kamayani Prasad ji की किस किस प्रकार की कृति है? तो ये जो है ना प्रबंध काव्य है। जयशंकर प्रसाद की कौन सी कृति नहीं है, आप लोगों को बताना है। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी महाराजा मानसिंह। मनुष्य का शरीर क्यों थक जाता है? तो पाठ के हिसाब से मन की चल, चंचलता से जो है ना मनुष्य का शरीर थक जाता है। तुमुल कोलाहल कला में प्रसाद जी की किस रचना से ली गई है? तो ये ली गई है कामायनी से। जयशंकर प्रसाद की सफलतम नाट्यकृति कौन सी है? ध्रुव स्वामिनी। आगे बढ़ते हैं। सजल जलप्रपात में कौन सा अलंकार है? तो इसमें रूपक अलंकार है। जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि थे? तो ये जो है ना ये छायावाद के कवि थे, उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए। मैं उषा की ज्योति में कौन सा अलंकार है? श्लेष अलंकार। आगे बढ़ते हैं। जयशंकर प्रसाद ने किस भाषा में काव्य रचना की है? तो वो खड़ी बोली में। प्रसाद जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था वाराणसी में, ऑप्शन नंबर सी। इनमें से कौन सी पुस्तक प्रसाद जी की है? तो Jharna, option number B is the correct answer. Prasad रचित महाकाव्य का नाम है तो वो है Kamayani, option number B. Jaishankar Prasad की कौन सी कृति अपूर्ण है? तो वो है इरावती। प्रसाद जी के पिता का नाम क्या था? पिताजी का नाम था देवी प्रसाद साहू। इनमें से कौन सी पुस्तक प्रसाद जी की नहीं है? तो वो है शिवाजी का महत्व। प्रसाद साहू जयशंकर प्रसाद के कौन थे? तो वो थे पिता। चातकी किसके लिए तरसती है? चातकी जो है ना वो स्वाति नक्षत्र की पहली बूंद के लिए तरसती है। कंकाल क्या है? ये एक उपन्यास है। अब यहाँ से चैप्टर नंबर सेवन जिसका नाम है पुत्र वियोग, इसका सबसे पहला सवाल देखिए। पुत्र वियोग शीर्षक कविता किसकी रचना है? तो ये जो रचना है ये सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है। मैं असहाय विवश बैठी रही, उठ गया छौना मेरा, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से ली गई है? तो ये ली गई है पुत्र वियोग से। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ? तो उनका जन्म हुआ था सोलह अगस्त उन्नीस सौ चार ईस्वी को। सुभद्रा कुमारी चौहान के पिता का नाम क्या था? उनके पिता का नाम था ठाकुर रामनाथ सिंह। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कहाँ हुआ ये आप लोगों को बताना है।
उनका जन्म हुआ था फैज़ाबाद, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान की कौन सी कृति नहीं है? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा प्रायश्चित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुभद्रा कुमारी चौहान को किस पार्टी का एमएलए चुना गया था? तो इनको चुना गया था कांग्रेस पार्टी का। सुभद्रा कुमारी चौहान किस वर्ग की कवित्री मानी जाती हैं? तो ये राष्ट्रीय भावधारा की कवित्री मानी जाती हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान की कौन सी कृति है? तो वो है सुभद्रा कुमारी की कौन सी कृति है? तो नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सब सभा के खेल। पुत्र वियोग शीर्षक कविता में कवित्री का खिलौना क्या है? कवित्री का खिलौना है उनका पुत्र। सुभद्रा कुमारी चौहान का निधन कैसे हुआ? कार दुर्घटना में हो गया था, कार एक्सीडेंट। सुभद्रा जी के साहित्य में अपने युग के मूल उद्देश्य, उनके भिन्न भिन्न रूप, अपनी आमरणहीन प्रकाश शैली किसका कथक है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए मुक्तिबोध। वर्ग नौ तक की पढ़ाई के बाद शिक्षा अधूरी छोड़कर कौन कवित्री असहयोग आंदोलन में कूद पड़ी? तो वो सुभद्रा कुमारी चौहान ही थी। सुभद्रा कुमारी चौहान के अनुसार माँ के लिए अपने मन को समझाना कब कठिन हो जाता है? पुत्र के मृत्यु होने पर। सुभद्रा कुमारी चौहान का जीवन सूना सूना क्यों हो रहा है? इसलिए हो रहा है क्योंकि पुत्र के असमय निधन हो गया है इसके कारण। सुभद्रा कुमारी चौहान स्वयं को असहाय क्यों कहती हैं? पुत्र वियोग के कारण। गुलामी का नशा किसकी रचना है? ठाकुर रामनाथ सिंह की। पुत्र वियोग कविता में कवित्री के किसके, कवित्री किसके लिए पत्थर को देवता मानकर पूजा की? तो वो पुत्र के लिए अपने। बिखरे मोती क्या है? बिखरे मोती ये एक कहानी का संग्रह है, कहानी का किताब है। सुभद्रा कुमारी चौहान के पति का नाम क्या है? पति का नाम ठाकुर लक्ष्मण सिंह। क्रॉस्थवेट गर्ल्स स्कूल में सुभद्रा कुमारी चौहान की प्रिय मित्र कौन थी? तो वो थी महादेवी वर्मा। सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रतिनिधि कविता संग्रह कौन सा है? तो वो है Mukul. Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है? तो इनकी लिखी कविता है पुत्र वियोग। पुत्र वियोग शीर्षक कविता किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये ली गई है लहर से, ठीक है, सॉरी लहर मुकुल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि सरोज स्मृति किसकी रचना है? तो ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर बी निराला।
पुत्र वियोग किसकी रचना है? पुत्र वियोग ये जो रचना है ना, ये है सुभद्रा कुमारी चौहान की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि छोड़ो काम दौड़ कर आई माँ कहकर जिस समय पुकारा, किस कविता की पंक्ति है? आप जानते हैं पुत्र वियोग का ही होगा ना, ऑप्शन नंबर सी। सेक्सरिया पुरस्कार निम्नलिखित में से किनको मिला? मिला था सुभद्रा कुमारी चौहान को। त्रिधारा क्या है? त्रिधारा कविता संग्रह है। मुकुल पर सुभद्रा कुमारी चौहान को किस साल साहित्य अकेडमी सम्मेलन की तरफ से पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो इनको पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ तीस। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है उषा। अब यहाँ से इस चैप्टर का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। पहला सवाल है कि कवियों के कवि किसे कहा जाता है? Option number D Shamsher Bahadur Singh को कहा जाता है कवियों का कवि। दूसरा सवाल, इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा लिखा गया? तो ये लिखा गया है विनोद कुमार शुक्ल द्वारा। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सी कविता लिखी? तो उनकी कविता का नाम है पुत्र वियोग। जी नहीं, Usha. Option number B is the correct answer. Three का option number B. Chapter number eight ही है ना? जी हाँ, उषा। इतने पास शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा लिखा गया है? इसका ऑप्शन नंबर डी होगा शमशेर बहादुर सिंह। थोड़ा यहाँ पर गलत हो गया। शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सी कविता लिखी? तो उषा नाम की कविता लिखे थे। उषा का जादू कब टूटता है? तो उषा का जादू टूटता है सूर्योदय होने पर। शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएं नामक काव्य कृति का संपादन किसने किया है? तो फाइव का option number C doctor Namvar Singh ने। शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया है? सिक्स का option number C Urdu Hindi कोश। उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? सेवन का option number D Shamsher Bahadur Singh. Shamsher Bahadur Singh को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है कवियों का कवि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्तावन। शमशेर बहादुर सिंह किस साहित्यकार के समकालीन थे? तो टेन का ऑप्शन नंबर डी नागार्जुन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक में आनी शुरू हुई? तो दूसरे सप्तक में आना स्टार्ट हो चुका था। शमशेर बहादुर सिंह ने सोवियत रूस की यात्रा कब की? उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में। शमशेर बहादुर सिंह की कौन सी रचना है? उदा उदिता, ये है रचना। सकन की तलाश, सकन देखिए सुकून, सुकून की तलाश किसकी रचना है? तो फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी इकबाल की।
फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी नहीं, डी शमशेर बहादुर सिंह की। देखिए इकबाल की ऑप्शन नंबर सी में होना चाहिए शमशेर बहादुर सिंह। यहाँ पर थोड़ा सा ऑप्शन का फेरबदल हो गया है। फोर्टीन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा शमशेर बहादुर सिंह। ठीक है, उषा कविता में प्रातःकाल को किसके समान बताया गया है? तो बताया गया है नीले शंख के समान। कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? सोलह का ऑप्शन नंबर सी, काल तुझसे होड़ है मेरी। ठीक है, प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता है। सेवनटीन का ऑप्शन नंबर बी उषा। शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब हुआ था? अठारह का ऑप्शन नंबर है तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह को। नील जल में या किसी की गौर झिलमिल देह जैसी हिल रही हो, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है? उषा से लिया गया है। शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या था? तो उनकी वाइफ का नाम था धर्म देवी। शमशेर बहादुर सिंह की रचना निम्न में से कौन है? तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी टूटी हुई बिखरी हुई। बाईस नंबर क्वेश्चन की शमशेर बहादुर सिंह ने किस स्थान से बीए किया? तो इलाहाबाद से वो बीए किए थे। प्रभातकालीन आकाश कैसा है? प्रभातकालीन आकाश जो है ना नीले शंख के जैसा है। शमशेर बहादुर सिंह ने उन्नीस सौ अठहत्तर में किस देश की यात्रा की? ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर बी सोवियत रूस की। शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस किस विश्वविद्यालय से रहा? तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर सी विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन। किसका जादू टूटता है? तो उषा का जादू टूटता है ना। सत्ताईस का शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो देहरादून में। चूका भी नहीं हूँ मैं के रचयिता कौन है? शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह का निधन कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। शमशेर बहादुर सिंह लिखना शुरू किए थे उन्नीस सौ बत्तीस से तैंतीस। Option number B is the correct answer. अब यहाँ से चैप्टर नंबर नाइन, सबसे पहला सवाल, नाइन चैप्टर का नाम है जन जन का चेहरा एक, और इसका सबसे पहला सवाल है कि मुक्तिबोध की कविता है, कौन सी कविता है? जी हाँ, जन जन का चेहरा एक, यानी कि मुक्तिबोध जो है ना राइटर है जन जन का चेहरा एक के। गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था? तो दो का ऑप्शन नंबर सी छत्तीसगढ़ में। मुक्तिबोध के पिता का नाम क्या था? तो उनके पिता का नाम था माधवराज मुक्तिबोध। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर कि कामायनी एक पुनर्विचार के रचयिता है। फोर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मुक्तिबोध ही, क्योंकि उन्हीं का चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो रहा है। मुक्तिबोध के अनुसार ज्वाला कहाँ से उठती है? तो ज्वाला उठती है जनता से। सिक्स नंबर क्वेश्चन की मुक्तिबोध का जन्म स्थल कहाँ है? तो जन्म स्थल है श्योपुर, सिक्स का बी।
जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता किसकी रचना है? सेवन का option number B Gajanan Madhav Muktibodh. Muktibodh ने नागा, नागपुर से निकलने वाली किस यात्रा का संपादन किया? तो option number C is the correct answer, नया खन, खून खून। देखिए खन टाइप हो गया है, खून। हिंदी साहित्य में गजा, गजानन माधव मुक्तिबोध का उदय कैसे कवि के रूप में हुआ है? तो प्रयोगवादी कवि के रूप में। मुक्तिबोध में किस विश्वविद्यालय से एमए किया? तो मुक्तिबोध ने नागपुर विश्वविद्यालय से एमए किया था। नेक्स्ट, काठ का सपना किसके द्वारा लिखी गई है? गजानन माधव मुक्तिबोध। मुक्तिबोध ने दिग्विजय महाविद्यालय, रुक जाए, मुक्तिबोध ने दिग्विजय महा महाविद्यालय राजनांदगांव में प्रधानाध्यापक के पद पर कब से काम करना प्रारंभ किया था? तो ये प्रारंभ किए थे उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी से। कौन सी कृति मुक्तिबोध की है? तेरह का option number D Draupadi. Muktibodh Nirala किस तरह के कवि हैं? तो ये एक क्रांतिकारी कवि है। मुक्तिबोध के कविता संग्रह का नाम क्या है? तो कविता संग्रह का नाम है चांद का मुंह टेढ़ा है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कि नील नदी अमेजन मिसौरी में वेदना से गाती हुई बहती बहाती हुई जिंदगी की धारा एक, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से ली गई है? विजुअली बात है, जन जन का चेहरा एक से ही तो लिया गया है। अज्ञा द्वारा संपादित तार सप्तक के एक कवि के रूप में कौन सामने आए? मुक्तिबोध ही थे। किन्होंने प्रायः लंबी कविताएं ही लिखी हैं? तो वो गजानन माधव मुक्तिबोध है। काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुक्तिबोध किस सप्तक के कवि थे? तो ये तार सप्तक के कवि थे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कौन सी रचना मुक्तिबोध की है? बीस का ऑप्शन नंबर डी मुकुल। मुकुल होगा जी नहीं, कामायनी एक पुनर्विचार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि गजानन माधव मुक्तिबोध अपने रचनात्मक जीवन में किन दो प्रधान वैश्विक विचारधाराओं के संसर्ग में आए? ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए अस्तित्ववाद एवं मार्क्सवाद। ट्वेंटी टू एक साहित्य की शायरी किन की रचना है? तो इसका सही जवाब होगा बाईस का ऑप्शन नंबर सी मुक्तिबोध। कौन सी रचना मुक्तिबोध की नहीं है? तेईस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिहारी पुनर्मूल्यांकन। ठीक है, मुक्तिबोध ने नागपुर के प्रकाशन तथा सूचना विभाग में किस रूप से नौकरी की? ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पत्रकार के रूप में। गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कब हुआ था? पच्चीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह को। मुक्तिबोध ने किसका संपादन किया? तो वो नया खून इसका संपादन किए थे। मुक्ति मुक्तिबोध की माँ का नाम Parvati Bai, option number B. जन जन का चेहरा एक के रचनाकार और विजुअली बात है गजानन माधव मुक्ति बोध। नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र के लेखक ये भी मुक्तिबोध ही कहलाएंगे। कौन सी रचना मुक्तिबोध की है? तीस का ऑप्शन नंबर डी, चांद का मुंह टेढ़ा है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टेन जिसका नाम है अधिनायक। इसका सवाल स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि अधिनायक के रचयिता कौन है? तो वो है रघुवीर सहाय। दूसरा सवाल, अधिनायक शीर्षक कविता किस तरह की कविता है? तो ये एक व्यंग प्रधान कविता है। ठीक है। हरचरना कौन था? हरचरना जो था ना वो घर का नौकर था। थ्री का ऑप्शन नंबर ए। रघुवीर सहाय ने कौन सी कविता लिखी? तो वो लिखे थे अधिनायक। अधिनायक शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है? आत्महत्या के विरुद्ध, इसी पुस्तक से ली गई है। रघुवीर सहाय किस काल के कवि हैं? तो ये आधुनिक काल के कवि हैं, ऑप्शन नंबर ए। लोग भूल गए हैं किसकी रचना है? रघुवीर सहाय की। रघुवीर सहाय का जन्म कहाँ हुआ था? लखनऊ, उत्तर प्रदेश। अधिनायक कौन है? अधिनायक है सतधारी वर्ग। रघुवीर सहाय ने एमए किस विश्वविद्यालय से किया था? लखनऊ विश्वविद्यालय, लखनऊ से। प्रस्तुत कविता अधिनायक में हरचरना किसका प्रतिनिधि है? हरचरना है आम आदमी का प्रतिनिधि। अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक में कवि के रूप में कौन सामने आए थे? एक कवि के रूप में कौन सामने आए थे? बारह का सी हो जाएगा रघुवीर सहाय। दूसरा सप्तक के साथ कवियों में कौन शामिल है? तो वही रघुवीर सहाय ही शामिल है। अधिनायक शीर्षक कविता किस पर व्यंग्य है? तो ये लिखा गया है समकालीन राजनीति पर। रघुवीर सहाय का जन्म कब हुआ था? तो जन्म हुआ था नौ दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। रघुवीर सहाय किस सप्तक में एक कवि के रूप में शामिल हुए? तो दूसरा सप्तक, ऑप्शन नंबर बी। लिखने का कारण शीर्षक निबंध किस लेखक की रचना है? रघुवीर सहाय की। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सी रचना रघुवीर सहाय की है? ध्रुव स्वामिनी, ध्रुववासिनी, ध्रुववासिनी है, स्वामिनी नहीं, ध्रुववासिनी। ठीक है, अठारह का सी, ध्रुववासिनी नहीं, ध्रुववासिनी ये जो है ना ये भी नहीं होगा, काठ का सपना भी नहीं होगा, टूटी हुई बिखरी हुई ये भी नहीं होगा, यानी कि option number C is the correct answer. वे लोग भूल गए हैं, ये रघुवीर सहाय की है। रघुवीर सहाय किस समाचार साप्ताहिक पद साप्ताहिक के प्रधान संपादक थे? दिनमान, ऑप्शन नंबर ए।
रघुवीर सहाय किस के प्रधान संपादक थे? अभी बताया गया दिनमान के, ऑप्शन नंबर बी। दिल्ली मेरा प्रदेश क्या है? ये क्या है? ये एक निबंध है आत्महत्या के विरुद्ध। बाईस का ऑप्शन नंबर सी, ये एक कविता है। रघुवीर सहाय के पिताजी का नाम था हरदेव सहाय। रघुवीर सहाय का जन्म स्थल कौन सा है? तो वो है लखनऊ। रघुवीर राष्ट्रीय त्योहार के दिन हरचरना क्या पहने हुए हैं? तो हरचरना पहने हुए फटा सुथन्ना। ठीक है। कौन सी कृति रघुवीर सहाय की है? तो ट्वेंटी सिक्स का option number D is the correct answer, सीढ़ियों पर धूप में। रघुवीर सहाय नई दिल्ली से निकलने वाले किस अखबार के विशेष संवाददाता थे? तो नवभारत टाइम। हंसो जल्दी हंसो, हंसो हंसो जल्दी हंसो के कवि कौन है? रघुवीर सहाय ही है। रघुवीर सहाय किस कृति के रचनाकार हैं? कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियों के। रघुवीर सहाय का जन्म स्थान तीस का option number B Lucknow, Uttar Pradesh. अब चैप्टर नंबर इलेवन, फटाफट अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो ज़रूर करें। इलेवन चैप्टर का नाम है प्यारे नन्हे बेटे को, और सबसे पहला सवाल कि प्यारे नन्हे बेटे के रचयिता कौन है? तो इसके लेखक जो है वो है Vinod Kumar Shukla, option number C. ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है कि एक तार लोहे का लंबा लकड़ी के दो खंभों पर तना बंधा हुआ बाहर, यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से उद्धृत है? तो दो का ऑप्शन नंबर सी, प्यारे नन्हे बेटे को। प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक किस कविता किस कविता के संकलन से संकलित है? तो थ्री का ऑप्शन नंबर डी, वो आदमी नया गर्म कोट पहनकर चला गया। विनोद कुमार शुक्ल ने कौन सी कविता लिखी? प्यारे नन्हे बेटे को, ऑप्शन नंबर बी। उन्नीस सौ निन्यानवे में विनोद कुमार शुक्ल को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो उनको पुरस्कार मिला था साहित्य अकेडमी पुरस्कार। विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ है? तो वह है Chhattisgarh, option number B. Vinod Kumar Shukla का पहला कविता संग्रह लगभग जय हिंद पहचान सीरीज के अंतर्गत कब प्रकाशित हुआ? सेवन का ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ इकहत्तर। विनोद कुमार शुक्ल विश्वविद्यालय में एसोसिएट प्रोफेसर रहे, तो जिस विश्वविद्यालय में रहे थे उसका नाम है इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर नाइन कि प्यारे नन्हे बेटे को कविता किस शैली में लिखी गई? तो ये लिखी गई थी वार्तालाप शैली में।
नौकर की कमीज़ क्या है? तो ये एक उपन्यास है। प्यारे नन्हे बेटे को कविता का नायक कहाँ का रहने वाला है? उत्तराखंड का रहने वाला है। विनोद कुमार शुक्ल की रचना महाविद्यालय साहित्य की किस विधा का संग्रह है? तो ये एक कहानी संग्रह है। पेड़ पर कमरा का अनुवाद किस भाषा में हुआ? तो इतावली भाषा में हुआ था। पत्नी बिटिया को क्या करती है? तो पत्नी बिटिया को समझाती है। विनोद कुमार शुक्ल की कृति आप लोगों की बतानी है तो उसका नाम है सब कुछ बचा रहेगा, option number C. Vinod Kumar Shukla बीसवीं सदी के किस दशक में कवि के रूप में सामने आए? सातवें आठवें दशक में। निम्न में कौन कविता संकलित, निम्न में कौन कविता संकलन विनोद कुमार शुक्ल का है? तो इसका सही जवाब होगा ए, वह आदमी गरम, नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह। विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? तो हुआ था छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर डी। रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार विनोद कुमार शुक्ल को कब प्रदान किया गया? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि कौन सी कृति विनोद कुमार शुक्ल की है? तो वो है दीवार में एक खिड़की रहती थी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि कौन सा उपन्यास, कौन सा उपन्यास विनोद कुमार शुक्ल द्वारा लिखित है? तो इसका भी ए हो जाएगा, नौकर की कमीज़। विनोद कुमार शुक्ल किस कृति पर मणि कौल ने फिल्म बनाई थी? किस कृति पर? विनोद कुमार शुक्ल की वो जो कृति थी उसका नाम था नौकर की कमीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिता बिटिया को क्या करता है? तो सिखलाता है। ट्वेंटी फाइव, मेहनतकश और औरत को कवि ने किस रूप में देखा है? तो लोहा के रूप में देखा है। प्यारे नन्हे बेटे को कविता किस संकलन से ली गई है? तो ऑप्शन नंबर ए, वह आदमी नया गर्म कोट पहनकर चला गया विचार की तरह, इसी कविता संकलन से ली गई है। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? तो वो है कर्म का। विनोद कुमार शुक्ल का पहला कविता संग्रह कौन सा है? लगभग जय हिंद, ऑप्शन नंबर डी। मणि कौल द्वारा किस उपन्यास पर फिल्म बनाया गया? नौकर की कमीज ना? जी हाँ, option number A is the correct answer. Question number thirty, तीस नंबर क्वेश्चन है कि महाविद्यालय क्या है? तो ये एक कहानी का संग्रह है। अब ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर सॉरी चैप्टर जिसका नाम है हार जीत, बारहवां चैप्टर। अब मात्र एक और चैप्टर बचा हुआ है, तेरह, बारह, तेरह, बस यही दो है, उसके बाद से कंप्लीट। तो आप लोगों को अंत तक बने रहना है। अब हम लोग अंतिम मोड़ पर पहुंचने ही वाले हैं, अब हम लोग अपने लक्ष्य तक पहुंचने ही वाले हैं। तो आप लोग जुड़े रहें और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करें। देखिए बारह नंबर चैप्टर जिसका नाम है हार जीत, इसका सबसे पहला क्वेश्चन आ चुका है, अशोक वाजपेयी ने कौन सी कविता लिखी है जिसका नाम है हार जीत, ऑप्शन नंबर बी। हार जीत कविता वाजपेयी के लिए कविता किस कविता संकलन से ली गई है? तो कहीं नहीं वही, option number A is the correct answer. घास में दुबका आकाश किसकी कृति है? थ्री का ऑप्शन नंबर डी अशोक वाजपेयी की कृति है। अशोक वाजपेयी का मूल निवास स्थान कहाँ है? फोर का option number A Sagar Madhya Pradesh. कहीं नहीं वही कविता संग्रह किसके द्वारा रचित है? अशोक वाजपेयी द्वारा रचित है। अशोक वाजपेयी की माँ का नाम क्या था? तो उनके माँ का नाम था Nirmala Devi, option number C. किसकी विजय हुई, सेना की कि नागरिकों की? यह पंक्ति किस पाठ से ली गई है? तो सेवन का ऑप्शन नंबर ए हारजीत पाठ से ली गई है। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अशोक वाजपेयी ने किस विश्वविद्यालय से बीए किया? तो सागर विश्वविद्यालय से बीए किए थे। अशोक वाजपेयी किस विश्वविद्यालय के कुलपति रह चुके हैं? तो वो महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय, नाइन का बी। अशोक वाजपेयी का जन्म कहाँ हुआ था? तो दुर्ग छत्तीसगढ़ में। हार जीत कैसी कृति है? तो ये एक गद्य कविता है, ठीक है। हार जीत किस, हार जीत कविता में किसका प्रश्न उठाया गया है? हार का प्रश्न उठाया गया है। अशोक वाजपेयी ने कहाँ रहकर स्वतंत्र लेखन किया? तो दिल्ली में रहकर स्वतंत्र लेखन किया था। अशोक वाजपेयी ने किस कॉलेज से एमए किया? तो वो सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से एमए किए थे। कौन सी रचना अशोक वाजपेयी की है? तो उम्मीद का दूसरा नाम ये है रचना वाजपेयी की, ठीक है। पंद्रह का बी हो गया। आगे बढ़ते हैं सोलह का, हारजीत शीर्षक कविता किस प्रकार की रचना है? तो ये एक गद्य कविता है। और सत्रह नंबर क्वेश्चन की एक पतंग अनंत में किसकी रचना है? तो ये रचना है अशोक वाजपेयी की। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की कौन सा काव्य संग्रह अशोक वाजपेयी द्वारा रचित नहीं है? तो सी हो जाएगा गंगा तट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि तत्पुरुष किसकी रचना है? तो ये रचना है अशोक वाजपेयी की, ऑप्शन नंबर डी। बीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन सी कृति अशोक वाजपेयी की है? तो कवि कह गया है, ये है option number D is the correct answer. इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि इबारत से गिरी मात्राएं शीर्षक कविता संग्रह किसकी रचना है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा अशोक वाजपेयी। मकश मशक वाला क्या कर रहा है? मशक वाला जो है ना वो सड़क सींच रहा है, ऑप्शन नंबर ए।
अशोक वाजपेयी ने किस पत्रिका का संपादन किया था? तेईस का डी हो जाएगा पूर्वाग्रह। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि अशोक वाजपेयी का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस को। हार जीत कविता में उत्सव कौन मना रहे हैं? तो उत्सव मना रहे हैं शासक दल की आम जनता। ऑप्शन नंबर ए आम जनता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अशोक वाजपेयी के पिता का नाम क्या था? तो उनके पिता का नाम था परमानंद वाजपेयी। अशोक वाजपेयी किस काल के कवि हैं? तो अशोक वाजपेयी जो है ना वो आधुनिक काल के कवि हैं। कौन सी कृति अशोक वाजपेयी की नहीं है? तो वो है Konark, option number C. Question number twenty nine है कि हारजीत कविता के रचयिता हैं, तो वो हैं अशोक वाजपेयी। तीस नंबर क्वेश्चन कि वे उत्सव मना रहे हैं, इसमें वे किसके लिए आया है? तो वे जो है ना वो नागरिकों के लिए आया है, आम जनता उत्सव मना रहे हैं। अब लास्ट चैप्टर जिसका नाम है गांव का घर, उसके बाद से सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाने वाला है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है इस चैप्टर का, लास्ट चैप्टर का, कि गांव का घर कविता के कवि कौन है? तो इसका सही जवाब बी हो जाएगा ज्ञानेंद्र पति। दूसरा सवाल कि ज्ञानेंद्र पति किस काल के कवि हैं? तो ज्ञानेंद्र पति जो है ना ये आधुनिक काल के कवि हैं। दूसरा तीसरा सवाल है कि पंचायती राज में क्या खो गया है? तो पंच परमेश्वर खो गया है। ज्ञानेंद्र पति बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित होकर किस पद पर स्थापित हुए, पदस्थापित हुए थे? तो कारा अधीक्षक के पद पर वो स्थापित हुए थे। ज्ञानेंद्र पति किस प्रशासनिक पद पर थे? तो वो थे कारा अधीक्षक। ज्ञानेंद्र पति के पति का नाम क्या था? पति का नहीं, पिता का नाम क्या था? तो सिक्स का option number A Devendra Prasad Chaubey. ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि ज्ञानेंद्र पति ने कौन सी कविता लिखी है? तो सेवन का option number B is the correct answer, गांव का घर। ज्ञानेंद्र पति बीए तथा अंग्रेजी में एमए किस विश्वविद्यालय से किए थे? पटना विश्वविद्यालय पटना से किए थे। ज्ञानेंद्र पति बीसवीं सदी के किस दशक में उदित हुए? तो आठवें दशक में ये उदित हुए थे। ज्ञानेंद्र पति ने हिंदी में एमए किस विश्वविद्यालय से किया? तो बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर से किए थे। ज्ञानेंद्र पति का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ पचास को। बारह नंबर क्वेश्चन है कि ज्ञानेंद्र पति की रचना एक एक चकरानग एक चक्रानगरी क्या है? तो ये एक काव्य नाटक है, ऑप्शन नंबर बी। तेरह नंबर क्वेश्चन कि ज्ञानेंद्र पति को उनकी किस रचना के लिए 2006 में साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो उस रचना का नाम है संशयात्मा। कौन सी रचना ज्ञानेंद्र पति की नहीं है? तो उसका नाम है थोड़ी सी जगह, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है। गांव के घर के भीतर आने से पहले किसे खांस कर आना पड़ता था? तो आप लोगों को पता होगा बुजुर्गों को खांस कर आना पड़ता था।
कौन सी रचना ज्ञानेंद्र पति की है? तो उस रचना का नाम है गंगा तट। उसके बाद से सर्कस का प्रकाश बुलौआ शहर से कितनी दूर से आने वाला है? सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दस कोस दूर से आने वाला है। ज्ञानेंद्र पति का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था झारखंड में। अगला सवाल है कि संशयात्मा किसकी कृति है? ये तो खैर आप लोग जानते हैं, ज्ञानेंद्र पति का। आंख हाथ बनते हुए कविता किस कवि की रचना है? तो इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ज्ञानेंद्र पति। दूध बे अंगूठे के छापे किनके हैं? इक्कीस का ए हो जाएगा, दादी के। ज्ञानेंद्र पति का काव्य नाटक है, बाईस का ऑप्शन नंबर ए पढ़ते पढ़ते। ट्वेंटी थ्री है कि ज्ञानेंद्र पति को साहित्य अकेडमी पुरस्कार किस कृति पर मिला था? तो इसका सही जवाब बी हो जाएगा, संशयात्मा पर मिला था। गांव का घर किस कविता संग्रह से लिया गया है? तो ये लिया गया है संशयात्मा से, ठीक है, ट्वेंटी फोर का डी। और ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि कवि ने कहा ये क्या है? तो ये एक कविता का संग्रह है। गांव में अब किसकी धुनें सुनाई नहीं पड़ती हैं? तो गांव में जो है ना अब लोकगीत की धुनें सुनाई नहीं पड़ती हैं। ज्ञानेंद्र पति को किस कृति पर साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला था? इसका तो मैं आप लोग को बताई, संशयात्मा पर। आगे बढ़ते हैं, शब्द लिखने के लिए ही यह कागज बना है कब प्रकाशित हुआ? तो अट्ठाईस का बी हो जाएगा, उन्नीस सौ अस्सी में। बीसवीं सदी के आठवें दशक में उदित हुए कवि कौन है? तो वो हैं Gyanendra Pati, option number D. Gyanendra Pati को शंकर की संसात्मा संशयात्मा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार, देखिए शंकर नहीं रहेगा, ज्ञानेंद्र पति को संशयात्मा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार किस वर्ष प्राप्त हुआ? तो ये जिस साल प्राप्त हुआ था उस साल वो है दो हज़ार छः। दो हज़ार छः में इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला था संशयात्मा लिखने की वजह से।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। जी हाँ, पूरा जितना भी बुक है ना, पूरे बुक से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोगों को कंप्लीट करा चुकी आज के इस वीडियो में। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। और हाँ, कमेंट में भी लिख कर बताएं कि हाँ मुझे समझ में आया है, ठीक है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो, लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड तो फिर आप लोग कमेंट किस लिए बनाया गया है, जो भी डाउट है, जो भी आप लोगों के अंदर फीलिंग्स है, भावना है, उसको इजहार करने के लिए तो कमेंट बनाया गया है। जो भी डाउट उठ रहा है आप लोगों के माइंड में वो आप लोग कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, और जो कुछ भी समझ में आ रहा है तो भी लिखकर बताइएगा कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही है, तभी तो बेशक हमें पता चलेगा कि आप लोगों को समझ में आ रहा है, संतुष्टि एक तरह से मिलता है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।